हमारे साथ में एक 52 इयर्स के एक थे, मतलब he was like middle age, पढ़ते थे वो।
अच्छा, आपके साथ पढ़ते थे वो? Research Analyst का क्या काम होता है? कैसे आप रिसर्च करते हैं, कैसे स्टॉक्स को, कुछ कुछ एग्जांपल्स दीजिए, कौन से स्टॉक्स अभी रिसेंटली आपने पिक किए थे?
जो एक सही में एक Trader होता है ना, वो उसको दिन रात कुछ समझ नहीं आता। वो ही थिंक्स, वो मतलब खा रहा है, पी रहा है, सो रहा है, वो सब कुछ stock market ही कर रहा है। He thinks he lives stock markets, that's it.
hmm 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 hmm
जब ग्रीन एनर्जी की बात आई तो आप देखिए कि यूट्यूब्स भरे पड़े हैं, आप सोलार वाले स्टॉक्स देख लो, विंड वाले स्टॉक्स देख लो। अगर आप प्लांट सेटअप कर रहे हैं, आपको वैसे शेयर्स ढूंढने पड़ेंगे जो शायद एक साल में जिनका एम्प्लॉय फोर्स डबल हो सकता है, जिनका ऑर्डर बुक डबल हो सकता है, जिनकी प्रेजेंस डबल हो सकती है। तो जब वो खुद के धंधे को ही डबल नहीं कर सकती, how can you expect a share to get double?
hmm hmm. हाँ, मतलब जैसे आप विराट कोहली को किसी चीज़ का ब्रांड एम्बेसडर बनाने जाएंगे तो शायद आपको बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ेगा।
हाँ।
लेकिन अगर कोई एकदम से एकदम छोटा प्लेयर जो अभी हो सकता है स्टेट लेवल पे खेल रहा हो और अभी से आपने उसको अपनी ब्रांडिंग करवा ली और एकदम छोटे पैसे में और उससे पाँच साल की डील कर ली, अब वो आगे चल के अगर बहुत बड़ा प्लेयर बन गया तब तो फिर आपके बल्ले बल्ले हो गई आप।
हाँ, तो बस बस किसी भी देश में रिसेशन आता है, स्लो डाउन आता है, तो गवर्नमेंट क्या चाहती है कि हर किसी के हाथ में पैसा आ जाए। सहारा जो थे, सुब्रतो राय सहारा, तो उनके ऊपर इतना बड़ा एलिगेशन लगा, वो जेल में थे।
हम्म हम्म
तो आप ये मानिए कि ये पूरा केस किसने शुरू किया था?
हम्म हाँ हाँ हाँ
सेबी ने शुरू किया था। और जो उस केस को हेड कर रहे थे, लीड कर रहे थे, one of the prime member उस केस के थे, वो हमको पढ़ाने आते थे।
hmm हम्म पैसा कितने दिन में डबल करोगे? वो बोला एक महीने में करूंगा, स्कैम है।
हाँ हाँ, वो आज क्या है,
वो बोला पंद्रह दिन में करूंगा, स्कैम है। छह महीने में करूंगा, स्कैम है। तो एक साल में करूंगा, वो भी स्कैम ही है।
करेक्ट। ट्रेंट क्या है ना, ये एक इतना इंटरेस्टिंग डिबेट का पॉइंट बन गया है, अभी भी है।
हम्म हाँ,
उसका कारण है 200 का पीई। उसको 200 का पीई ही इसलिए दिया जा रहा है because it has the potential to reach the earning probability of 200 times.
तो हर बड़ा वरदान अभिशाप ही होता है।
हाँ, तो अभी तो आप भगवान का नाम ही ले सकते हैं वाली बात है, क्योंकि आपके पास लेने के लिए तो वही है, पैसे तो है नहीं।
हम्म। <laughs> एक परफेक्ट Trader की सबसे बड़ी क्वालिटी क्या होनी चाहिए? अगर न, आपको मौका मिले एलन मस्क या वॉरेन बफे के साथ लंच करने का, तो किसके साथ जाना चाहेंगे?
हाँ। हाँ,
अगर stock market एक जानवर होता तो कौन सा जानवर होता? एक दिन के लिए फाइनेंस मिनिस्टर बन जाए क्या करेंगे?
तो दादाजी से वहाँ के लोगों ने पूछा कि क्या करता है आपका पोता?
हाँ हाँ
तो मेरे दादाजी का एक प्रॉम्प्ट आंसर था जो आज भी मेरे कानों में बार बार गूंजता है।
हाँ। <laughs> सीधा बात है।
<laughs> वहाँ पहुंचा तो मैं फिर उसके बाद मेरे को कम से कम, मुझे आप ये मानेंगे नहीं, मेरे को उनको 20 मिनट अपना समय देना पड़ा। फिर मैंने उनको सारी चीज़ें समझाया और फिर जो हुआ,
सभी को नमस्कार है, सभी को अभिनंदन है। कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं। मेरा नाम है Dr. Vinay Prakash और आज आपके साथ फिर से हाजिर हूं अपने इस podcast में। आज हम लोग बात करने वाले हैं बेसिकली Trading की और इन्वेस्टमेंट की दुनिया में बिहाइंड द सीन क्या होता है। बिहाइंड द सीन का मतलब क्या? देखिए, Trading और इन्वेस्टमेंट एक अपने आप में एक तरीका है और इस तरीके से आप बाजार से पैसा कमा सकते हैं। लेकिन इस Trading और इन्वेस्टमेंट को कैटर करने के लिए, यानी कि आपको सर्विसेज देने के लिए, जैसे कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, सेबी हो गई, एनएसडीएल हो गया, सीडीएसएल हो गया, या न जाने ऐसी कितनी एंटिटीज हैं, आपका ब्रोकर हो गया, न जाने ऐसी कितनी एंटिटीज हैं जिनमें बिहाइंड द सीन बहुत सारे लोग जॉब कर रहे हैं।
म्यूचुअल फंड हाउसेस में बहुत सारे लोग पोर्टफोलियो मैनेज कर रहे हैं, न जाने कितने Investment Advisors, न जाने कितने Research Analyst और multiple mutual fund advisors, multiple लोग इस इन्वेस्टमेंट की दुनिया में बिहाइंड द सीन काम कर रहे हैं, जो कि अपनी नौकरी या फिर कमीशन के थ्रू पैसा कमा रहे हैं। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तो वो कर ही रहे हैं, लेकिन कमीशन के थ्रू पैसा भी एक बहुत बड़ा मीडियम हो सकता है Trading के थ्रू अर्निंग के लिए। तो हमारी जो यूथ है, यूथ मतलब जो यंग जनरेशन है, जो भी स्टडीज कर रही है, जो भी पढ़ाई कर रही है, या फिर आप अगर आपने अभी तक कोई करियर बनाया नहीं है, भले ही आपकी उम्र 50 साल क्यों ना हो, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऑप्शन आपके पास इस दुनिया में बिहाइंड द सीन कैटर करने का होता है। और आज इसी, इसी ऑप्शन को हम लोग एक्सप्लोर करने के लिए podcast करने वाले हैं। और मेरे साथ हैं Navodit Tiwari जी। और तिवारी जी बेसिकली, अ, रायपुर छत्तीसगढ़ से हैं। थोड़ा सा इनके बारे में बताऊं तो इन्होंने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी जॉब किया हुआ है। इन्होंने NISM के कॉलेज से पढ़ाई की हुई है, जो कि directly, uh, securities and exchange board of India का कॉलेज है, और, uh, साथ ही साथ लगभग 10 सालों का एक्सपीरियंस और, uh, सर्विस की दुनिया में ये सेबी से रजिस्टर्ड Research Analyst हैं। तो इनसे बातें करेंगे और समझेंगे कि कौन-कौन से करियर ऑप्शंस हैं हमारे पास इस पर्टिकुलर दुनिया में। तो बेहद स्वागत है आपका Tiwari ji, उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं।
Thank you, thank you so much.
तो बेसिकली शुरू करते हैं हम एकदम मतलब एकदम रॉ से कि थोड़ा सा आप अपने बारे में हमारी ऑडियंस को बताइए कि अ, अभी आप क-, करंट में क्या कर रहे हैं और कौन सा करियर ऑप्शन आपने सेलेक्ट किया और कैसे आपने इसको सेलेक्ट किया है।
आ, सभी को सबसे पहले तो नमस्कार है मेरे साइड से भी। और बहुत इंटरेस्टिंग जर्नी रही है शुरू से ही, और stock market जैसा वॉलेटाइल होता है ठीक वैसे ही मेरा करियर भी काफ़ी कुछ वॉलेटाइल रहा है। और बहुत कोइंसिडेंटली मैं यहाँ तक पहुँचा और अभी करंटली मैं SEBI-registered Research Analyst हूँ। और वैसे बैकग्राउंड की बात करें तो मैं एक इंजीनियर हूँ, और वो कहते हैं ना कि इंजीनियर कहीं भी घुस जाता है, कहीं भी पहुँच जाता है, तो मेरी भी कहानी कुछ वैसी है।
हम्म,
और मैं अब stock market में केटर कर रहा हूँ लोगों को और सर्विसेज दे रहा हूँ और, अ, क्लासेस दे रहा हूँ, जो भी कर रहा हूँ। लेकिन कहानी ऐसी है कि, अ, इंजीनियरिंग करी मैंने, 4 साल की डिग्री होती है हमारी इंजीनियरिंग की, लेकिन मेरी हुई 5 में। मैं डिटेन हुआ 1 साल, लेकिन जस्ट not because कि मैं पढ़ने में कमज़ोर था, सेशनल मेरा, अ, नहीं गया था, ज़ीरो गया था।
प्रोफेसर को गाली वाली तो नहीं दे दी?
नहीं, वो बड़ी कहानी है, वो शायद डिकोड करने जाएंगे तो उसके लिए एक और podcast लग जाएगा। लेकिन वो बड़ी कहानी थी और वो कहीं ना कहीं कुछ, अ, मैनेजमेंट से इशू था और इसी कारण से सेशनल नील चला गया।
<laughs>
और वो मतलब सीधी बात होती है कि सेशनल आपके नील जाते हैं, मतलब आप सीधे से डिटेन हो जाते हैं। उसके हाँ, डिग्री तो मिल गई, इंजीनियर भी बन गए।
कुल मिला के डिग्री तो मिल गई लास्ट में, बस।
लेकिन इंजीनियरिंग करते करते में कैंपस का दौर आया, कैंपस आना शुरू हुए, कंपनी आना शुरू हुई और मैं सेलेक्ट हो गया था कोर कंपनी में जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड ही काम करती थी, हैदराबाद बेस्ड कंपनी थी। लेकिन कोइंसिडेंटली एक ऐसी कंपनी भी आई और मौका मिला मुझे बैठने का, जो stock market रिलेटेड काम करती थी।
हम्म हम्म हम्म।
और कहानी में ट्विस्ट जो सबसे ज़रूरी थी, सबसे अच्छी थी कि इसकी जॉइनिंग पहले आ गई थी।
अच्छा।
और जॉइनिंग पहले आने के आने के कारण एक तो आप जब कैंपस सिलेक्शन होता है, आप डिग्री करते हैं तो आपको भी एक एक्साइटमेंट होता है कि नौकरी करनी है, जॉब करनी है, पैसे कमाने हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो मुझे लगा कि क्यों ना इसको ट्राई किया जाए।
और ये कौन से साल की बात है?
ये 2014 की बात है।
2014 ओके। हम्म
और जॉइनिंग पहले आने के कारण से मैंने जॉइन कर लिया। अब मैं वहाँ पहुँच गया और पहुँचने के बाद जब पहुँचा तो मुझे लगा कि कितनी सारी चीज़ें हम पढ़ के आए हैं इंजीनियरिंग में, heat and mass transfer, RAC, कैसे कैसे सब्जेक्ट्स, और यहाँ पे तो चीज़ें काफ़ी सिंपल लग रही हैं और पैसे बन रहे हैं सामने।
हम्म।
मतलब डे टू डे आप देख रहे हैं कि जो भी आप ट्रेड्स कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं तो on a daily basis you are earning good.
हाँ हाँ।
तो मुझे लगा कि कहाँ प्लांट्स की दुनिया और कैसा कुछ, और ये कितना इजी एटमॉस्फेयर है, एसी में आप बैठे हो स्क्रीन पे, बढ़िया सोफे पे, आराम से चेयर्स पे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मुझे लगा ये फील्ड सोची जानी चाहिए।
तो वो कंपनी ने आपको stock market के बारे में कुछ सिखाया, समझाया, ट्रेनिंग वगैरह दी?
हाँ, ट्रेनिंग दिया उन्होंने, काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग थी वहाँ पर पे, और उसी कारण से वो शायद इंटरेस्ट भी उतने बेहतर तरीके से डेवलप हो पाया, क्योंकि आप सीधे शायद बैठ जाते या सीधे काम करने चले जाते तो मुझे नहीं लगता ये इतना मुझे इंटरेस्टिंग लगता।
हाँ। हम्म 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 हम्म
मुझे अच्छे से समझाया गया, सारे वर्टिकल समझाया गया, इसलिए मुझे वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने लगा।
हम्म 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 हम्म
और फिर मुझे लगा कि शायद ये ही एक ऐसा फील्ड है, और कहानी ऐसी भी थी कि मुझे इंजीनियरिंग करना, मतलब इंजीनियरिंग मुझे पसंद थी नहीं, ये मेरे फादर की चॉइस थी, थ्री इडियट्स वाली स्टोरी थी, सेम कहानी।
हम्म हम्म थ्री इडियट्स वाली कहानी, हाँ।
तो उनके कहने पर मैंने ये किया था, क्योंकि हमारे कजिन्स कुछ हैं जो आईआईटी वगैरह,
हाँ। लेकिन आपके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था वहाँ तो उनके पास कैमरा था।
हाँ <laughs> उनके पास तो कैमरा था, मेरे पास कुछ भी कैमरा जैसा सेटअप नहीं था।
हाँ।
हमारे कजिन्स थे आईआईटी वगैरह क्रैक करके ऑलरेडी अच्छे जगह थे, तो उनके सलाह मशवरा से ये डिसाइड हुआ कि भाई साहब करना तो इंजीनियरिंग है।
आपके एक आईआईटी वाले भैया भी है ना वो?
हाँ हाँ हाँ, मतलब he is he is very brilliant, और हो सकता है वो भी podcast देखें तो मतलब उनको हर बर्थडे पे मैं ज़रूर लिख देता हूँ कि अगर इंजीनियर बना तो आप ही के कारण बना।
हम्म। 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 तो धोया भी है उन्होंने आपको बहुत ना?
<laughs> नहीं, पढ़ाई तो मतलब एक तो क्या है, आप बड़े भैया से जब पढ़ते हैं तो उनका एक जिसका थोड़ा जब जो आईआईटी क्रैक किया हुआ है, ऑब्वियस सी बात है कि जो उसका थॉट प्रोसेस होता है वो बहुत क्विक होता है, और आप थोड़े भी लैगर होते हैं तो वो जो डिफरेंस है ना वो फिर भरपाई पिटाई सही होती है, ये आप मान के चलिए।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो कभी-कभी तो प्रसाद मिला है वहाँ पे भी, लेकिन तो इंजीनियरिंग करना मेरा कोई फर्स्ट चॉइस था नहीं, लेकिन यही एक मौका ऐसा लगा कि ये शायद लाइफ का एक टर्निंग फेस हो सकता है जहाँ पे
हाँ। हम्म। तो वहाँ कैसे पहुँच गए आप? NISM के कॉलेज में कैसे पहुँच गए? और NISM है क्या एक थोड़ा सा उसके बारे में भी बताइए।
NISM सबसे पहले तो National Institute of Securities Market है, सेबी इसको पूरा रन करती है, गवर्निंग बॉडी जो है वो सेबी ही है।
हम्म हम्म हम्म
और मुझे लगता है कि जिस तरीके से फाइनेंशियल मार्केट इंडिया में बढ़ रहा है, अपने पैर पसार रहा है, हर कोई इसमें इंटरेस्टेड है, तो सेबी जो ये इंस्टीट्यूट लेकर के आई है बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म हम्म हम्म
और आप आ, मैं अपने आप को इस मामले में तो हर फेस में लकी मानता हूँ, क्योंकि जितनी मैंने बताया ना वॉलेटाइल रही है चीज़ें, तो वॉलेटिलिटी इतनी अच्छी भी रही कई बार कि जब मैं NISM पहुंचा तो NISM का उस समय पे न्यूली जो कैंपस बना था वो इनॉग्रेशन था वाशी पाताल गंगा में, ये लोनावला से पास में है।
हम्म हम्म, वाशी वाशी मुंबई में। हाँ। हम्म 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 हाँ हाँ।
और आप ये मानिए कि नरेंद्र मोदी जी जो अभी भी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उस समय फाइनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली साहब थे, देवेंद्र फडणवीस जी मुख्यमंत्री थे, तो ये सब लोग उस इनॉग्रेशन में आए थे और हम बहुत करीब से, मतलब आप ये मानिए कि हमने मोदी जी को, मतलब उस समय के लिए आप आज भी सोचेंगे तो हाँ, आज भी है, तब भी था, हाँ।
हम्म। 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 सीएम थे हाँ हम्म हम्म। हम्म। तब तो मोदी जी का क्रेज आज भी है और तब भी मोदी और तब एकदम चरम पे था, पीक पे था।
और मतलब आप समझिए कि एक रायपुर के नॉर्मल कॉलेज से इंजीनियरिंग किया हुआ लड़का, और जब मैंने सोशल मीडिया, उस समय फेसबुक बहुत हुआ करता था, अभी तो खैर इंस्टा का ज़माना है, तो लोगों में मतलब आप कहाँ पहुँच गए ऐसे।
हम्म। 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 हम्म।
और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप आज भी उन बेसिक डिग्रीज के पीछे ही भाग रहे हैं, इतना कुछ है एक्सप्लोर करने के लिए कि आप समझेंगे कि stock market का अपने आप में इतना बड़ा इंस्टीट्यूट जिसका इनॉग्रेशन करने देश के प्रधानमंत्री आ रहे हैं, देश के देश के फाइनेंस मिनिस्टर आ रहे हैं, तो वो भी एक टर्निंग मोमेंट था।
हम्म। हम्म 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 हम्म
तो N I S M is a place जहाँ पे अगर आप stock market के कीड़े हैं,
तो कैसे लोगों से मुलाकात हुई आपकी वहां पर? कौन से साथ में बैचमेट्स और साथ में प्रोफेसर्स, तो ऐसे कैसे लोगों से मुलाकात हुई, क्या देखना सीखने के लिए मिला?
बहुत मुलाकात मुलाकात तो मतलब मैं एक तो एन I S M की जर्नी में आज जितने भी मेरे उस समय के कलीग थे, they are very well placed.
हम्म।
कोई ब्लूमबर्ग में नौकरी कर रहा है, कोई फिक्स इनकम सिक्योरिटीज़ यानी कि डेट मार्केट में काम कर रहा है, कोई रिसर्चर बन चुका है बड़ा।
हम्म। हम्म। हम्म
और आपको ये भी बता दूं कि प्रांजल कामरा जो आज बहुत सारे यूथ फॉलो करते हैं, one of the biggest YouTuber in India if you talk about stock markets and financial markets, तो प्रांजल कामरा बैचमेट थे, वो भी रायपुर के हैं।
हम्म। हम्म। hmm. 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 हम्म।
तो हमारी हम इतने खुश हुए कि बॉम्बे, क्योंकि आप जैसे ही अपने शहर से बाहर निकलते हो आपको आपके शहर का मिल जाता है तो उसकी एक अलग खुशी होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम रायपुर के थे दोनों, तो हमारी वहाँ पे भी बढ़िया दोस्त दोस्ती थी, अभी भी मिलना होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप सोचिए कि एन I S M ने ऐसे लोग भी दिए।
हम्म। और कौन कौन सी कंपनीज में गए होंगे वहां से प्लेस्ड हो लोग?
और और बहुत सारी कंपनीज आपके लिए।
तो वहीं से आपकी प्लेसमेंट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में हुई है?
वहीं से मेरी प्लेसमेंट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में हुई थी।
हम्म।
मैं इंटरनेशनल एक्सचेंज में था, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो दूसरा सब्सिडरी है जो गिफ्ट सिटी में काम करता है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म
अगर आप आज के समय हम जो पहले S G X Nifty track करते थे, आज आप गिफ्ट निफ्टी ट्रैक करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो GIFT Nifty is from like N S E का है इंडेक्स गिफ्ट निफ्टी, वैसे ही I N x का भी अपना एक इंडेक्स है और ये इंटरनेशनल एक्सचेंज है।
गिफ्ट निफ्टी, हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
यहाँ पर पे ट्रेड्स भी डॉलर्स में होते हैं और इसका जो प्राइमरी मोटो था वो था कि डॉलर्स इंडिया में आना शुरू हो जाए।
अच्छा। हम्म। ओके।
पहले एस जी एक्स निफ्टी था तो विदेशी जो भी इन्वेस्टर्स थे वो हेज करने के लिए एस जी एक्स निफ्टी में अपनी पोजीशंस बनाते थे।
हम्म हम्म हम्म।
मार्केट हमारा है,
तो बीएसई आईनेक्स में अभी भी ट्रेडिंग होती है?
अभी भी ट्रेडिंग होती है।
तो इंडिया के लोग ट्रेडिंग करते हैं या बाहर के लोग ट्रेडिंग करते हैं?
नहीं, इंडिया के आपके बड़े डेस्क जो हैं, प्रॉप डेस्क हो गया या फिर आपके एच एन आईज हो गए या कॉर्पोरेट हाउसेस हो गए, वो ट्रेड करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। तो क्या क्राइटेरिया, कैसे वहां ट्रेड कर सकते हैं?
और क्राइटेरिया वहाँ पर पे एक सबसे बेसिक क्राइटेरिया तो है वो है कि आपका गिफ्ट सिटी जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, वहाँ पे आपको एक ऑफिस होना ज़रूरी है और उसके बाद फिर आप मेंबर्स बन सकते हैं।
हाँ। हम्म। ओके। ये गिफ्ट सिटी गुजरात की बात कर रहे हैं हम लोग।
हाँ, ये गिफ्ट सिटी गुजरात की बात है और बहुत ही ज़बरदस्त शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर है, हीरा नंदानी की शानदार बिल्डिंगें हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और फिर आपको सबसे बड़ा क्राइटेरिया कि आपका एक ऑफिस होना चाहिए और फिर आपको सारी जो मेंबरशिप की क्राइटेरिया है वो फुलफिल करनी पड़ेंगी।
हम्म। हम्म। आपका बेसिक जॉब नेचर वहां पे क्या था?
मैं वहाँ पर पे ट्रेडिंग डेवलपमेंट टीम में था।
हम्म।
हमारा काम था एक्सचेंज की एफिशिएंसी बढ़ाना, कैसे बढ़ाई जा सकती, कैसे फास्ट बनाया जा सकता है।
ओके। हम्म।
एक बहुत इंटरेस्टिंग काम था वहाँ पर पे, वो था मेरा कि ट्रेडिंग मेंबर्स के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल कि मोतीलाल ओसवाल हमारे ट्रेडिंग मेंबर हैं, तो उनके लिए कुछ ऐसा प्रोडक्ट लेकर के आ जाना जिससे एक बड़ा वॉल्यूम एक्सचेंज के पास आ जाए, तो वो एक मॉनेटरी हेल्प करेगा बिजनेस के पर्पज से।
ओके। हम्म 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 हम्म
तो हमें अट्रैक्टिव डेरिवेटिव प्रोडक्ट्स भी बनाने पड़ते थे ऑप्शंस या फ्यूचर्स का इस्तेमाल करते हुए, और साथ ही साथ एफिशिएंसी पर काम होती थी।
हम्म हम्म। तो कोई ऐसा प्रोडक्ट थोड़ा एक्सप्लोर करवा सकते हैं कि कैसा कैसे होता था?
नहीं, वैसे तो जैसे एक बहुत सिंपल अगर मैं आज जो कनेक्ट कर सकती है जनता, वो शायद कैलेंडर स्प्रेड होगा, जिसमें आप एक करंट एक्सपायरी की लेते हैं फ्यूचर्स।
हम्म हम्म। हम्म अभी कैलेंडर स्प्रेड को तो शायद सभी ने अभी बंद किया है।
हाँ, अभी तो बंद कर दिया।
हाँ हाँ तो वो क्या है?
तो वो कैलेंडर स्प्रेड में जैसे आप करंट एक्सपायरी एक ले रहे हैं और एक अग, अगले महीने की एक्सपायरी ले रहे हैं, और वो जो बीच का डिफरेंस है, आप एक तरह से हेज भी हैं, आप रिस्क फ्री तो नहीं बोल सकता मैं, लेकिन आप हेज हैं पोजीशन में, जिसमें आपका बड़ा लॉस नहीं हो सकता, बट प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
तो वो एक ऐसी प्रोडक्ट थी जो कोई भी करना चाहेगा, मतलब उसको लगेगा ठीक है पैसे हैं, हमको पैसे बनाने हैं, तो ये ऑलरेडी इन्होंने डिज़ाइन करके रखा हुआ है और पेयर्स बना के रखे हुए हैं, हमको एक क्लिक में वो चीज़ें मिल जाएंगी।
हम्म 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 हाँ। हम्म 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 हम्म। अब आते हैं हम लोग एकदम सीधा करियर ऑप्शंस पे कि एक बंदा है जो अभी बारहवीं पास कर रहा है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
वैसे तो आपको पता ही होगा कि हम लोग क्लास सिक्स से स्ट्रक्चर्ड फाइनेंशियल एजुकेशन अपने डैडीज इंटरनेशनल स्कूल में देते हैं, ठीक है।
सही बात है, और इसके लिए आपको बहुत बधाई है, और मैं बहुत रिस्पेक्ट भी करता हूँ, क्योंकि आज भी फाइनेंशियल मार्केट को जिस तरीके से देखा जाता है, आप थोड़े भी छोटे शहरों में जाएंगे तो मैं बोलना नहीं चाहूँगा, लेकिन जो गैम्बलिंग या कई बार आप शेयर्स खेलते हैं, जो खेलना टर्म है, मेरे को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि ये कोई खेलने कूदने की जगह नहीं है, ये कोर एनालिसिस और बहुत आर्ट है ये बहुत बड़ा।
हम्म। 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 खेलते हैं हाँ हम्म। हम्म। <laughs> हम्म हम्म। हाँ हाँ
तो आप सिक्स से ये चीज़ कर रहे हैं, तो आप सोचिए कि आप कितने पहले से एक बेस तैयार कर रहे हैं, आप एक ब्रिज कवर कर रहे हैं, और ये आगे चल करके बहुत हेल्प करेगा।
हाँ। हम्म।
मतलब this is really appreciable.
hmm. एक बंदा जब बारहवीं पास करता है, किसी भी स्ट्रीम में किया हो, चाहे वो साइंस हो, आर्ट्स हो या कॉमर्स हो, अब उसके पास क्या ऑप्शंस हो सकते हैं?
हम्म। हम्म। देखिए, एक तो मेरे को लगता है कि stock market में, जैसे मैं पहले बताया, हाँ, पूरे पूरे फाइनेंशियल सेक्टर की बात कर लें आप, एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये भी रहा है फाइनेंशियल मार्केट में कि आप की कोई क्राइटेरिया फिक्स नहीं है।
हम्म। पूरे फाइनेंशियल सेगमेंट की बात कर सकते हैं। हम्म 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 हम्म
मतलब आप इंजीनियर हैं, यू आर वेलकम, आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप किसी भी स्ट्रीम से बिलोंग कर रहे हैं, बिकॉज इट्स ये नंबर का गेम है, और नंबर्स तो हम टेंथ तक तो ऐसे ही, मतलब बेसिक मैथमेटिक्स तो शुरू से शुरू हो जाती है।
हम्म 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 हम्म
तो ये सबसे अच्छी बात है कि ये आपके लिए कोई ऐसा आ, कोई हिंड्रेंस नहीं लेकर के आता कि आप नहीं आ सकते।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
और फिर आप अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं, आप देखिए कि इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, जब आप समझिए कि आपका फाइनेंशियल मार्केट ही इतना बड़ा हो रहा है, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की बड़ी बड़ी कंपनी आ रही है, मॉर्गन स्टैनले, जेपी मॉर्गन, उसके बाद में आपका जो सिक्योरिटीज बैक्ड लेंडिंग होती है उसके लिए एक बड़ा काम है।
हम्म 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 एस एन पी ग्लोबल वगैरह भी इंडिया में काम कर हाँ।
उस हाँ बिल्कुल, आप समझिए कि अगर सिक्योरिटी बेस्ड लेंडिंग की मैं बात कर रहा हूँ, आप देखते हैं कि हम बार बार सुनते हैं कि प्रमोटर्स ने अपने शेयर्स गिरवी रख दिए, प्रमोटर प्लेजिंग कर रही है, तो ये सब का काम भी कौन देख रहा है?
हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म।
ये इन्वेस्टमेंट बैंकिंग देख रही है।
हम्म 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 पूरे मर्चेंट बैंकर्स बन गए।
आईपीओस की बाहर है इंडिया में कौन? बिल्कुल, तो मर्चेंट बैंकर अपने आप में एक बड़ा फील्ड है जो पूरे आईपीओ को मैनेज करता है।
हम्म हम्म हम्म
उसी तरीके से आप एक एक होता है रिस्क को असेस करने वाला भी एक डिपार्टमेंट होता है। जैसे मान के चलिए आप एक्विजिशंस की बात करते हैं, कॉर्पोरेट एक्शंस होते हैं, मर्जर्स एंड एक्विजिशंस, छोटी कंपनी बड़ी कंपनी खरीद रही है, टेक ओवर हो रहा है, इसके पीछे भी एक पूरी रिस्क प्रोफाइलिंग होती है कि क्या कॉस्ट होनी चाहिए उस एक्विजिशन की, उसके लिए भी एनालिस्ट चाहिए।
हम्म। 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 अच्छा।
तो आप जितना सोच सकते हैं उससे कहीं ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल हैं इस मार्केट में, और लोगों की भीड़ लगी हुई इंजीनियरिंग कर लेते हैं, या मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ये सारी फील्ड खराब है, लेकिन आप ये देखिए ना भीड़ कहाँ कम है।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म नॉर्मल एमबीए हम करने जा रहे हैं।
सीधी सी बात है, जहाँ पे 10 लोग कॉम्पीट कर रहे हैं और जहाँ पे 3 लोग कॉम्पीट कर रहे हैं, आपकी probability of getting selected is very high.
हाँ, हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो आप आइए ना इस फील्ड में, पैसा ज़्यादा है, आपका वर्क कल्चर जो है आप
हम्म हम्म। और साथ में पैसा भी ज्यादा है इन the comparison की। तो चलिए एक सीरीज एक एक सीरीज से बात करते हैं, ठीक है? हम सीरा शुरू करते हैं कि पहले हम एज अ फ्रीलांसर, मतलब आपने सेबी के बहुत सारे एग्जाम्स क्वालिफाई किए हैं ना NISM के, बहुत सारे मल्टीपल एग्जाम्स कितने होते हैं वहाँ पर, शायद बीस होते हैं या कितने होते हैं?
जी हाँ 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 हाँ, उस समय पे 11 हो रहे थे। हाँ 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 हाँ
ग्यारह होते थे, अभी भी शायद बढ़ के सोलह सत्रह या कुछ हो गए हैं। तो पहले उसी लिस्ट से शुरू करते हैं कि कौन कौन से एग्जाम से क्या क्या बेनिफिट है और क्या क्या फायदे हो सकते हैं।
हाँ
जैसे मैंने Investment Advisor क्वालिफाई कर रखा है और म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर क्वालिफाई कर रखा है और उसमें जो एजुकेशन वाला होता है वो क्वालिफाई कर रखा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
तो इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो वो कौन कौन से ऑप्शंस हैं और उससे क्या बेनिफिट हो सकता है हमको, हमको क्या क्या फायदा मिलेगा?
देखिए, एक तो सबसे पहली बात है कि अगर आप फाइनेंशियल मार्केट में एंट्री कर रहे हैं, आप, मैं तो कहता हूँ सारे NISM के सर्टिफिकेशंस एग्जाम दीजिए। आप अपने हिसाब से वेन्यू डिसाइड कर सकते हैं, डेट डिसाइड कर सकते हैं, टाइम डिसाइड कर सकते हैं एग्जाम का। फीस केवल पंद्रह सौ रुपये रहती है जनरली। और इससे होता ही है कि आप जब फाइनेंशियल मार्केट, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, मैं एक फ्रेशर के तरीके से बात कर रहा हूँ, लेकिन जब आपके अचीवमेंट्स में आप वहाँ पे हाईलाइट करेंगे कि I have clear this certification, I have clear this certification, तो वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एडेड एडवांटेज बनता है।
और ये 18 का होने के बाद आप कभी भी दे सकते हैं।
कभी भी दे सकते हैं, पैन कार्ड होना चाहिए।
पैन कार्ड आपका होना चाहिए मैंडेटरी।
उसके बाद जैसे आप म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में जा रहे हैं, उसके लिए एक डेडिकेटेड एग्जाम है, म्यूचुअल फंड की सीरीज का एग्जाम है, आप वो दीजिए। आपको रिसर्च में आगे बढ़ना है, आप Research Analyst का एग्जाम दीजिए। आपको डीलर प्रोफेशन में जाना है, उसके लिए SORM की एक अलग सर्टिफिकेशन एग्जाम है, NISM की ही, आप वो दीजिए। अगर आपको डेरिवेटिव से रिलेटेड कुछ काम करना है, आप डेरिवेटिव के सर्टिफिकेशन एग्जाम्स दीजिए। तो हर चीज़ के लिए इन्होंने सर्टिफिकेशंस रखे हैं। तो ये एक पहला, बोलते हैं ना वो बेबी स्टेप, तो मेरे ख्याल से वो जो बेबी स्टेप है आपको यहाँ से शुरू करना चाहिए।
हम्म। तो क्या कोई इंडिविजुअल Trading भी करना चाहता है तो उसको भी एग्जाम्स देने चाहिए, कुछ फायदा मिलता है?
फ़ायदा तो देखिए Trader Trader के लिए मैं ऐसा तो नहीं कहूँगा कि फ़ायदा मिलेगा ही ऑब्वियसली देखिए नॉलेज तो कभी व्यर्थ गया ही नहीं है। लेकिन उससे होगा क्या कि आपको जो बेसिक्स टर्मिनोलॉजीज हैं, बेसिक्स जैसे गामा, थीटा, डेल्टा, आप जब बेसिक इक्विटी रिसर्च का भी एग्जाम देंगे तो आप ईपीएस, पी, ये सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे और ये आपको आज नहीं, कल नहीं, परसों आपको सीखना ही पड़ेगा।
सीखना ही पड़ेगा अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हैं या फिर उसमें करियर बनाना चाहते हैं तो।
हाँ, बिल्कुल।
हम्म।
बिल्कुल, बिल्कुल। आप Trading को एज़ अ करियर देखें या Trading को एज़ अ प्रोफेशन ले रहे हैं, आपको सीखना पढ़ना पड़ेगा because आप ये कभी नहीं सोच सकते कि अगर आपके, चलिए मैं बोलता हूँ कि आप बहुत बड़े फैमिली से बिलोंग करते होंगे तो आपको लगता होगा कि I have deep pockets, मेरे पास बहुत पैसा है तो I will survive here, तो ऐसा गलत है।
हम्म।
आप, आप रतन टाटा सर को देखिए, वो भी पढ़ने गए थे हार्वर्ड। आप, आप अंबानी जी के लड़के को देखिए, वो भी ब्रायन यूनिवर्सिटी पढ़ के आए हैं, तो उनके पास तो पैसा भी था, लेकिन पढ़ाई ज़रूरी है ना। तो आपको कुछ तो करना पड़ेगा, या तो आपको पढ़ना पड़ेगा या तो आपको एक्सपीरियंस गेन करना पड़ेगा, तभी आप सीख पाएंगे। तो दोनों चीज़ें ज़रूरी है, सिर्फ पैसे से कुछ होने नहीं वाला है, ये तय बात है।
तो Investment Advisor रही बात और Research Analyst, ये दो ऐसे फील्ड हैं जहां पर आप डायरेक्टली stock market सर्व करते हैं। म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर में गए तो हम लोग म्यूचुअल फंड्स की सर्विसेज देते हैं, म्यूचुअल फंड का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। डेरिवेटिव्स का एग्जाम क्वालिफाई किए तो हम डीलर बन सकते हैं।
डीलर बन सकते हैं,
यानी कि डीलर का मतलब होता है कि जहां से मैंने अपनी जॉब की शुरुआत की थी, जहां पर हम बैठ के ट्रेडिंग पंच करते हैं। हालांकि अब वो कॉन्सेप्ट बहुत हद तक खत्म हो चुका है।
खत्म होने के कगार पे
हालांकि प्रोप्राइटरी ट्रेडिंग में ऐसे किसी जगह पर हम जा सकते हैं, अभी भी जा सकते हैं।
अभी भी, अभी भी जा सकते।
अच्छा, अब आते हैं हम लोग कि ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन में कौन सा फील्ड सेलेक्ट करना चाहिए हमको अगर हम करना चाहते हैं तो?
ग्रेजुएशन मतलब आपका स्ट्रीम क्या होना चाहिए ऐसा?
स्ट्रीम क्या होना चाहिए ग्रेजुएशन में?
नहीं देखिए, अगर आप फाइनेंशियल मार्केट ही टैप करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कॉमर्स बैकग्राउंड आपको बहुत हेल्प करेगा।
हाँ, कॉमर्स मतलब बीकॉम हमको प्रेफर करना चाहिए।
बीकॉम, बीकॉम आपको परस्यू, परस्यू करना चाहिए।
हम्म
और मैं तो ये कहूँगा कि चलिए आजकल इतने सारे छोटे-छोटे क्रैश कोर्स बना रही है कंपनियां, चाहे आप इन्वेस्टमेंट बैंकिंग से भी बात करें, मेरे को ऐसी दो तीन कंपनियां पता हैं जो आपको ऑनलाइन करवाती हैं कोर्सेस, वीकेंड क्लासेस होते हैं और they make you ready for big investment bank companies जहाँ पे आप डायरेक्टली जॉब कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, आपने वो एक कंपनी का अभी तो नाम उसका ले नहीं सकते हम लोग, आपने मुझे बताया था, आपके सिस्टर ने वहां से किया हुआ है।
नहीं, करेक्ट, हाँ जी, हाँ, वहाँ से जॉब किया और he is like working in a very security lending में एक बड़ी कंपनी में वो काम कर रही है और यूएस की कंपनी है वो।
हाँ हाँ, यूएस की कंपनी है।
और आप सोचिए कि वहाँ से आपकी, अ, मैं नाम ले सकता हूँ जिस तरीके की कंपनी के लिए आपके लिए दरवाजे खुल जाते हैं, S N P global.
हम्म। S N P global में मेरा भ- भतीजा को मैंने करवाया तो वो एसएनपी ग्लोबल में जॉब कर रहा है, सेम सेम कंपनी से उसने, और वो कोर्स एक साल का कोर्स है बेसिकली, और हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक तो नहीं दे सकते बट कुछ क्लूज दे सकते हैं जहां से आप खुद गूगल पे सर्च कर सकते हैं, क्योंकि हम प्रमोट नहीं कर रहे हैं किसी को, इसलिए यहाँ पर हमारी अंदर रिस्ट्रिक्शंस है, हमारे पास रिस्ट्रिक्शंस है कि हम नाम नहीं ले सकते।
हाँ, करेक्ट, काम कर रहा है, करेक्ट। और बिल्कुल, हाँ हाँ, करेक्ट, सही बात है,
लेकिन वो एक साल का कोर्स है और उन्होंने सीधा इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की तरफ दरवाजे खोल दिए।
हाँ, दरवाजे खोल दिए। और सोचिए कि आप ग्रेजुएशन है और आप लाइक फिर आप खुद बताइए किसी को मैं एस एन पी ग्लोबल में काम कर रहा हूँ तो वो खुद आंखें फाड़ के देखेगा कि अरे भाई साहब आप कहाँ पहुँच गए। तो आप समझिए कि इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आप शायद सही लोगों से आप शायद मिल नहीं पा रहे हैं, otherwise immense immense possibilities, immense opportunities, आप बड़ा पैसा कमा सकते हो।
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
और मैं हर यूथ को कहूँगा, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ कि थोड़े कैपिटल आ गए, पचास हज़ार एक लाख आ गया, तुरंत ट्रेडिंग की दुनिया में, हाँ बीस हज़ार पच्चीस हज़ार से आप, आप देखिए कि आप जब आप स्कूबा डाइविंग करते हैं, आपके साथ में एक ऑक्सीजन सिलेंडर जाता है और वो जो ऑक्सीजन सिलेंडर है ये पैसे के जैसा है, ऑक्सीजन खत्म, आपको बाहर आना पड़ेगा।
हम्म। बीस हजार पच्चीस हजार से। हाँ, हम्म, हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो आप ये समझिए अगर आप लिमिटेड पैसा लेकर के इस समंदर में उतर रहे हैं ना, और लिमिटेड पैसा मतलब लिमिटेड ऑक्सीजन है आपके पास, आप तुरंत बाहर फेंक दिए जाओगे।
तो
इन्वेस्टमेंट करने से पहले अगर उसी दुनिया में ही जाना है तो थोड़ा जॉब एक्सपीरियंस 2 साल, 5 साल, 10 साल।
बिल्कुल। मैं इसीलिए मैंने मैंने आपको यही तो बोला कि अगर अंबानी जी के लड़के पढ़ने जा रहे हैं मतलब पढ़ाई ज़रूरी है, ठीक है, और पढ़ाई के साथ साथ एक्सपीरियंस ज़रूरी है।
हम्म।
तो आप दोनों चीज़ें एक्सप्लोर करिए। आप एक्सपीरियंस के साथ साथ पैसे भी कमा रहे हैं, वो आपके आगे चल करके ट्रेडिंग में काम आएंगे, और वो एक्सपीरियंस जिस जो आप बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग फर्म में अगर काम कर रहे हैं या किसी भी stock market रिलेटेड फील्ड में काम कर रहे हैं, it will definitely help you.
हम्म, बिल्कुल। हम्म।
ये आपको बहुत बेहतर Trader बनने की दिशा में अपने आप आगे बढ़ा देगा।
हम्म, हम्म। हम्म। अब एक आदमी जो अपने अर्ली स्टेज से किसी ऐसे स्टेज में पहुंच गया जहां वो पढ़ाई तो नहीं कर सकता, लेकिन उसके लिए म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन भी एक रास्ता है जहाँ, जहां पर वो थोड़ा मेहनत करके पैसा कमा सकता है।
ठीक है, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं आप।
उसके लिए क्या करना पड़ता है और कितनी मेहनत करनी पड़ती है म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए?
देखिए, मैं इससे इससे मेरे को एक अ, मेरा पुराना याद आ गया कि हम जब जिस NISM के जिस बैच में थे, हमारे साथ में एक 49 या 52 इयर्स के एक थे, मतलब he was like middle age, पढ़ते थे वो।
हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा, आपके साथ पढ़ते थे वो?
और उनका मतलब अब क्योंकि देखो हम तो इंजीनियरिंग करके आए हुए थे, तो हम एक यंग तो थोड़ा सा उनकी ग्रिलिंग भी हम करते थे, मज़े भी लेते थे, लेकिन he was very jolly person.
हम्म। हाँ। हाँ।
तो उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही क्राइटेरिया था कि उनको ये म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर बनना था।
अच्छा।
तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं इतना जान लूँ कि समझिए आपकी ये भी एक बड़ी जिम्मेदारी है। आज शायद इस बारे में भी बात करना ज़रूरी है कि आप कुछ भी बन जाएं, लेकिन आप जब तक खुद इतने समझदार ना हो जाएं कि किसी को सलाह दे सकें, तो आप सोचिए कि उन्होंने कितना अच्छा कदम लिया कि सिर्फ उनको म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर बनना था, जो अपने आप में हाँ एक सिंपल एग्जाम, और वो खुद में रिसर्च प्रोडक्ट है।
हम्म, हम्म। हाँ। जो एक सिंपल एग्जाम पास करके वो बन सकते थे। हाँ, हाँ, हाँ।
म्यूचुअल फंड तो already fund managers manage कर रहे हैं, बताना है एक बेसिक डिफरेंस समझ के कि किसके लिए क्या बना है, लेकिन उसके लिए उन्होंने एक साल का वो कोर्स किया।
well researched है, आपको तो बस उस प्रोडक्ट को तो किसी को ब- बताना है। हाँ। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
तो this is, आप इतने जिम्मेदार बन जाएं और इतने सीरियसली अगर अपने प्रोफेशन को लें तो फिर उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपने जो बात करी कि डिस्ट्रीब्यूशन करना क्या है, उसके लिए उसके लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए आपको।
हम्म। हम्म।
उसके लिए आपको बेसिक म्यूचुअल फंड सीरीज़ की एग्जाम निकालनी होगी और आपको मार्केट्स के बारे में जानना होगा, और म्यूचुअल फंड के उस सीरीज़ का एग्जाम आप देते हैं तो उसमें भी काफ़ी आपको नॉलेज मिलता है।
हाँ। हम्म।
वो किताब जो NISM देता है, NISM पब्लिश करता है, वो अपने आप में बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, उसको उस किताब को अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको इंश्योरेंस सेक्टर के बारे में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, म्यूचुअल फंड्स के बारे में है, म्यूचुअल फंड्स के थ्रू लेंडिंग के बारे में भी है उसमें, और किस एज ग्रुप के लिए कौन सा प्रोडक्ट, रिस्क प्रोफाइलिंग के बारे में भी लिए भी है, और अपने खुद के इंडिविजुअल ज्ञान के लिए भी अगर हम पढ़ें तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में हमको पता चलता है जो हम बेसिकली जानते ही नहीं है उस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन को अगर हम पढ़ने जाएंगे।
हाँ, किस एज ग्रुप के लिए, सही बात है। हम्म, सही है,
Even human life value calculation कि इंश्योरेंस के कौन से प्रोडक्ट्स हमारे पास होने चाहिए, ऐसे डिफरेंट चीज़ें हैं जो वहाँ पर हैं और बहुत सारा ज्ञान देती हैं।
सही बात। हम्म,
ठीक है, एक तो हो गया म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ पर हमको म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन में भी डायरेक्ट और रेगुलर दो तरह के इन्वेस्टमेंट्स होते हैं और डिस्ट्रीब्यूटर दोनों तरह का काम कर सकता है।
अब दूसरा आता है Research Analyst, जो आप हैं।
हम्म हम्म।
Research Analyst का क्या काम होता है?
देखिए, Research Analyst का काम है रिसर्च रिपोर्ट्स प्रोवाइड करना, एडवाइजरी प्रोवाइड करना, लेकिन हम बहुत सारे बास्केट ऑफ एडवाइजरीज नहीं कर सकते, हमारी कुछ लिमिटेशंस हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे Investment Advisor हर बास्केट में इन्वेस्टमेंट एडवाइस कर सकता है, वो इंश्योरेंस भी आपको केटर कर सकता है, लेकिन Research Analyst की कुछ बाधाएं हैं, कुछ सीमाएं हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
और लगभग हमारा और आईए का प्रोफेशन सेम है और बहुत लिमिटेड Research Analyst है इंडिया में।
हम्म।
जिस तरीके से ट्रेडर्स हैं पाँच सात करोड़, उसके हिसाब से अगर आप देखने जाएंगे तो लेस देन टेन थाउजेंड अगर आप आईए और आरए दोनों को मिला दें तो मुझे नहीं लगता टेन थाउजेंड बहुत बड़ा नंबर बोल रहा हूँ।
हम्म। आइए तो सिर्फ एक हजार ही है, ग्यारह सौ है।
हाँ, और मेरे ख्याल से तो बारह सौ या चौदह सौ आ रहे हैं, तो आप ये नंबर को और छोटा कर सकते हैं कि चौबीस पच्चीस सौ।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो आप सोचिए कि आ, अगर आपकी तबीयत ख़राब होती है, जो पर्सनल हेल्थ जब ख़राब होती है तो डॉक्टर्स की तो कतारें हैं और वेराइटीज़ हैं और रिव्यूज़ हैं, लेकिन जब आपकी पर्सनल वेल्थ ख़राब होती है तो उसके लिए आपके पास जो अवेलेबिलिटी है वो केवल लिमिटेड है।
हाँ।
तो मेरे ख्याल से ये इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स जो देख रहे हैं इस podcast को, उनको भी समझना चाहिए कि आपको मैं शायद कहीं भी रैंडम जगह पे शायद इलाज कराने भेज दूं तो आप बोलेंगे ऐसे कैसे मैं अपने पर्सनल हेल्थ के साथ खेल सकता हूं। तो आपको सेम इसी तरीके से रजिस्टर्ड लोगों को भी समझना होगा कि वही लोग आपके पर्सनल वेल्थ को उतने तरीके से और सीरियसली समझ सकते हैं। तो ये जो अनरजिस्टर्ड मार्केट है इस पर वैसे सेबी काम कर रही है, लेकिन आपको भी ये समझदारी आ जानी चाहिए।
हाँ। तो आप कैसे रिसर्च करते हैं, अपना कैसे स्टॉक पिक करते हैं? अब थोड़ा अब जाएंगे अब हम लोग भाई, अब ऐसा तो है कि ठीक है करियर तो बना रहा है, लेकिन जो Trader लोग हैं जो ये podcast देख रहे हैं, तो वहां भी तो जाएंगे कि भैया कैसे आप रिसर्च करते हैं, कैसे स्टॉक्स को, कुछ कुछ एग्जांपल्स दीजिए, कौन से स्टॉक्स अभी रिसेंटली आपने पिक किए थे, वो कैसे चल रहे हैं, और आगे आप सेक्टर्स कैसे डिसाइड करते हैं, स्टॉक्स कैसे डिसाइड करते हैं, उसके बारे में थोड़ा आप चलते हैं, डीपली बात करते हैं।
हाँ। देखिए, मैं मुझे तो देखिए पूरा stock market मुझे एक स्टोरी लगता है, मतलब ये एक ऐसी कहानी है, मतलब आप जितना पढ़ेंगे उतनी इंटरेस्टिंग है।
ठीक है। हाँ।
और मतलब बोलते हैं कि मतलब जो एक सही में एक Trader होता है ना, वो उसको दिन रात कुछ समझ नहीं आता, वो ही थिंक्स, वो मतलब खा रहा है, पी रहा है, सो रहा है, वो सब कुछ stock market ही कर रहा है। He thinks he lives stock markets, that's it.
hmm, hmm, hmm. hmm, हम्म, हम्म।
मतलब और हमारे मतलब मेरे साथ भी एक बहुत बड़ी आयरनी है, जब मैं नॉन stock market प्लेयर्स के साथ या जो stock market को नहीं समझते उनके साथ मैं कहीं बाहर जाता हूँ, तो मेरी आदत ऐसी हो गई है कि मैं अगर कोई प्रोडक्ट देख लेता हूँ तो मैं उसका नाम लूँगा कि अरे ये तो ये कंपनी बनाती है, अच्छा ये इसका काम है।
हम्म।
तो मतलब एक अलग ही हमारी अपनी दुनिया रहती है।
हाँ, हाँ, हाँ।
और बाकी स्टॉक सिलेक्शन की बात आती है ना, तो मेरा एक मतलब आप जैसे बहुत सारे लोग जो फंडामेंटल एनालिसिस के बेसिक्स को भी समझते होंगे, तो एक दो बेसिक अप्रोच रहे हैं इन्वेस्टिंग की दुनिया के। एक होता है आपका टॉप डाउन अप्रोच और एक होता है bottom up approach. Top down का मतलब आप सबसे पहले उस इकोनॉमी को देख रहे हैं, ठीक है, कि इंडिया अच्छा कर रही है।
ठीक है। हम्म।
फिर आप धीरे से इंडस्ट्री में आ रहे हैं कि इंडस्ट्री कौन सी अच्छी कर रही है, फिर इंडस्ट्री के बाद में कंपनी कौन सी अच्छी कर रही है।
हम्म। हम्म।
तो आपने सेग्रीगेट किया, लेकिन आपने ऊपर से देखना शुरू किया।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
बॉटम अप अप्रोच में हम नीचे से देखना शुरू करते हैं।
मैक्रो टू माइक्रो और माइक्रो टू मैक्रो।
हाँ करेक्ट, कि हम नीचे से देखना शुरू करते हैं कि कौन सी कंपनी अच्छी कर रही है, फिर वो किस इंडस्ट्री में है और फिर किस देश की इकोनॉमी है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
तो ये एक बेसिक अप्रोच रहा है इन्वेस्टिंग का।
हम्म, हम्म।
लेकिन जो आपने जो मैक्रो टू माइक्रो वाली बात करी, मेरे लिए ये सबसे बड़ी चीज़ है।
हम्म, हम्म।
मतलब मैं स्टॉक मार्केट्स, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा मैं हार्डकोर टेक्निकल एनालिसिस का ही अ, अ, इंसान हूँ, मुझे फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा तो नहीं, मैं बेसिक्स ही जानता हूँ, और लेकिन टेक्निकल्स मुझे बहुत पसंद है।
हम्म। हम्म।
लेकिन फिर भी एक, एक जो कन्विक्शन, एक कॉमन सेंस है ना, मेरा पूरा जो इन्वेस्टिंग और स्टॉक सिलेक्शन का जो अप्रोच रहा था वो वहाँ से शुरू होता है। जैसे मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ कि अगर हमने कुछ सालों में देखा कि green energy, India green energy को लेके बहुत सीरियस है, ठीक है।
ठीक है।
और जब ग्रीन एनर्जी की बात आई तो आप देखिए कि यूट्यूब्स भरे पड़े हैं, आप सोलार वाले स्टॉक्स देख लो, विंड वाले स्टॉक्स देख लो, फ्लोटिंग सोलार वाले स्टॉक्स देख लो, और, और चल भी रहे हैं शेयर्स।
हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन इतने सारे प्लेयर्स हो गए और वहां पे एक डाउट आता है कि यार मैं ये तो एक तो भाग गए हैं, मैं पैसा लगाऊंगा तो पैसा बनेगा कि नहीं बनेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो मेरा जो अप्रोच रहता है, मैं ऐसी कंपनी ढूंढता हूं जो इस पूरे के पूरे थीम को प्ले कर तो रही है, लेकिन उसके वो बहुत ज्यादा है नहीं।
हम्म। हम्म।
जैसे सोलार की बहुत सारी कंपनी है, विंड की बहुत सारी कंपनी है, लेकिन मेरा सिलेक्शन ऐसा रहेगा जो इस पूरे पूरे थीम को प्ले करने में आपकी हेल्प भी करेगी, आपको पैसा भी बना के देगी और उसका कोई कॉम्पिटिटर नहीं है।
अच्छा। हाँ, ठीक है। अच्छा।
अब ये कैसे होगा?
हम्म।
अब आप देखिए कि दो कंपनियां इंडिया में, एक का नाम है आरईसी रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन और एक है पीएफसी पावर फाइनेंस।
हम्म। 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 हम्म।
अब इनके नाम में देखिए पावर फाइनेंस, सेम काम रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन का ही है।
हम्म। ठीक है।
अगर आप प्लांट सेटअप कर रहे हैं, किसका प्लांट सेटअप करेंगे?
हम्म।
ग्रीन एनर्जी इनिशिएटिव चल रही है, आप ऑब्वियसली ग्रीन प्लांट्स आप लगाएंगे, कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा है। आप कहाँ जाएंगे? आप फाइनेंस के लिए जाएंगे इन्हीं सरकारी कंपनियों के पास, क्योंकि इनका काम ही पावर फाइनेंस करने का है, नाम में ही है पावर फाइनेंस।
चाहे आप किसी भी कंपनी का प्लांट लगा रहे हो, आपको जाना पड़ेगा आरईसी या फिर पीएफसी के पास।
करेक्ट, आप प्राइवेट लेंडर्स के पास भी जा सकते हैं, लेकिन ये जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको देंगे, they, they will cater you the best
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। even government के सब्सिडीज वगैरह के लिए इजी होते हैं।
ऑब्वियसली.
हम्म, हम्म।
अब आप समझिए कि इतने प्लेयर्स हैं सोलार में, मुझे नहीं पता कल को कौन टिकेगा नहीं टिकेगा, कौन क्या करेगा, लेकिन मुझे ये तो पता है कि इनको पैसे चाहिए और पैसे देने का काम कौन करेगी?
हम्म। हम्म।
आरईसी और पीएफसी।
हाँ।
अब आप डायरेक्टली ये थीम प्ले कर रहे हैं, आप एक नवरत्न कंपनी को प्ले कर रहे हैं जो आपको एक कंफर्ट दे रहा है, एक डिविडेंड पेइंग कंपनी को प्ले कर रहे हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म।
और आप देखिए ना आरईसी पीएफसी का रिटर्न देखिए आप, एक साल में, मेरे को आज मेरे ख्याल से अप्रैल 2023 की बात है, वो स्टॉक डेढ़ सौ रुपए ट्रेड कर रहा था आरईसी, आज छह सौ रुपए ट्रेड कर रहा है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, आरईसी।
तो आप इस पे कोई चार्ट्स की बात ही नहीं है, ये सिर्फ आपने एक चीज को समझने की कोशिश करी कि आखिर वो ऐसी कौन सी चीज है या कौन सी कंपनी है जो इस पूरे थीम का सबसे अहम हिस्सा है।
सीधा चार गुना। हम्म, हम्म, हम्म। ओके।
तो आप चाहे एक इन्वेस्टर हैं, आप Trader भी हैं, तो आपको एक, एक आउटलुक तैयार करना पड़ेगा कि आखिर हवा किस तरफ की बह रही है और वो सही प्लेयर कौन है जिसको मैं सही में इनकैश कर सकता हूँ।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
जैसे मेरा एक और अप्रोच रहता है, जैसे मुझे, मैं बहुत सारे यूट्यूबर्स को देखता हूँ, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन एक बहुत घिसी पिटी स्टोरी सुनता हूँ।
हम्म, हम्म।
आप ब्रश किससे करते हैं? आप कोलगेट से ब्रश करते हैं तो आप कोलगेट के शेयर्स ले लीजिए, <laughs> आप नहाते किससे तो लक्स से, तो एच यू एल के शेयर्स ले लीजिए।
हम्म। हम्म। <laughs> हम्म। हाँ।
लेकिन मेरा ये अप्रोच ऑफ, uh, स्टॉक सिलेक्शन नहीं रहा है। मेरा स्टॉक, uh, सिलेक्शन का अप्रोच ये रहता है कि मैं हमेशा ग्रोथ ड्राइवर ढूंढता हूँ। मतलब अगर मैं आपको एक एग्जांपल दे दूं कि टी सी एस का एग्जांपल लेते हैं, एक I T company है, वो इंडिया में सबसे ज़्यादा सेल्स फोर्स, मतलब उसके एम्प्लॉय फोर्स है, ठीक है, उसका जो ऑर्डर बुक होगा वो बहुत बड़ा होगा, ऑब्वियस सी बात है। मैं आप क्या आप ये मैं बोलूँगा कि एक साल में वो कंपनी डबल हो सकती है क्या? आप आप बताइए।
मेरे ख्याल से नहीं होगी क्योंकि ऑलरेडी सेटल्ड डाउन कंपनी है ना वो अ, जो जो उसका ग्रोथ था वो ग्रोथ जाके एक सस्टेनेबल जगह पे पहुँच चुका है।
नहीं हो सकती, करेक्ट, पहुँच चुका है, करेक्ट।
हम्म।
ना ये दो साल में डबल हो सकती है, ना तीन साल में डबल, ना ये अपने एम्प्लॉयज को डबल कर सकती है, ना ये अपने प्रेजेंस को डबल कर सकती है।
नहीं हो सकती। हम्म। बट लेकिन आपके पैसे को वो बचा के रखेगी।
हाँ, पैसे को बचा के रखेगी एक, ठीक है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो एक सर्टेन परसेंटेज से धीरे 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 वो ग्रो कर रही है, आठ परसेंट पे, छह परसेंट पे, दस परसेंट पे।
हम्म ग्रो कर रही है। हम्म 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 हम्म।
लेकिन इंडिया के इन्वेस्टर्स, अगर मैं ये बोल रहा हूँ कि आप अगर ग्रोथ ही चाहते हैं तो आप ये मत समझिए ना फिर आप कोलगेट के शेयर्स ले लेंगे और आप सोचेंगे मल्टी बैगर बन जाए, पॉसिबल ही नहीं है।
हाँ।
आपको वैसे शेयर्स ढूंढने पड़ेंगे जो शायद एक साल में जिनका एम्प्लॉय फोर्स डबल हो सकता है, जिनका ऑर्डर बुक डबल हो सकता है, जिनकी प्रेजेंस डबल हो सकती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर वो ग्रोथ ड्राइवर है, वो अपने अभी भी उनको फैलना बाकी है। आज वो दो स्टेट में, वो चार में हो सकता है, चार में होगा उनके बिजनेस डबल होंगे, चार से आठ में हो सकता है, लेकिन टीसीएस ये नहीं कर सकती, करेक्ट। तो जब वो खुद के धंधे को ही डबल नहीं कर सकती, how can you expect a share to get double?
hmm hmm. हाँ मतलब जैसे आप विराट कोहली को किसी चीज़ का ब्रांड एम्बेसडर बनाने जाएँगे तो शायद आपको बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ेगा।
हाँ।
लेकिन अगर कोई एकदम से एकदम छोटा प्लेयर जो अभी हो सकता है स्टेट लेवल पे खेल रहा हो और अभी से आपने उसको अपनी ब्रांडिंग करवा ली और एकदम छोटे पैसे में और उससे पाँच साल की डील कर ली, अब वो आगे चल के अगर बहुत बड़ा प्लेयर बन गया तब तो फिर आपकी बल्ले बल्ले हो गई, अब तो आपका तो ब्रांड निकल पड़ा।
हाँ, तो बस बस बिल्कुल, तो आपने एकदम ग्रोथ प्लेयर को ही पिक कर लिया है। तो कहने का मतलब यही है कि आप अगर इन्वेस्टिंग में मल्टी बैगर की तलाश में घूम रहे हैं, you have to search a growth driver.
hmm.
जैसे टाटा मोटर्स ने टाटा इलेक्ट्रिक बनाई, टाटा इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाई, वो इलेक्ट्रिक व्हीकल एक ग्रोथ ड्राइवर है।
हाँ। हम्म।
मारुति इस चीज में लेट रहा। आप, आप देखिए ना, कोविड से पैंसठ रुपए का शेयर था कोविड का बॉटम टाटा मोटर्स का, ऑल टाइम हाई आप देखिए बारह सौ रुपए, ट्वेंटी एक्स।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म हम्म, बारह सौ रुपये।
लेकिन आप मारुति का लो देख लीजिए, चार हजार पांच हजार का लो रहा होगा, ठीक है।
हाँ। साढ़े चार हजार के आसपास हमें की।
आज कहाँ ट्रेड कर रही है, दस हजार ग्यारह हजार पे, क्या हुआ?
हाँ।
डबल, करेक्ट।
डबल। हम्म।
लेकिन वो ट्वेंटी एक्स।
लेकिन यहाँ पर एक बात और आती है ना कि मैं अ, मैंने बीस लाख रुपए लिए और बीस लाख रुपए लेके एक ही शेयर में पूरा पैसा डाल दिया, तो एक प्लेयर पे पैसा लगाने से तो पैसा काम नहीं बनेगा, मल्टीपल प्लेयर्स पे पैसे लगाने पड़ेंगे ना, diversification.
हाँ, नहीं नहीं नहीं, वैसे correct, multi Diversification must है। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि आप, मैं यूथ आज के समय में बहुत ज़्यादा आ रहा है stock market में, आप ये समझिए if you are young you have to take risk.
हम्म। hmm.
आप रिस्क लोगे तभी आप बड़ा पैसा बना सकते हो, ठीक है।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर आपकी एज हो चुकी है, आप पचास साल के पार हो और आप अगर ग्रोथ स्टॉक्स ढूंढने निकल रहे हो, आप गलत कर रहे हो, क्योंकि आपको, आप देखिए अमर तो है नहीं हम, हाँ अमर तो है नहीं हम, हमको एक सर्टेन पैसा एक सर्टेन टाइम पे चाहिए ही चाहिए।
हम्म। हम्म। अब आपको डिविडेंड वाले स्टॉक्स ढूंढने चाहिए। हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
तो आप फिर ऐसे स्टॉक्स में पैसा नहीं लगा सकते कि जहां पर पे कुछ भी हो जाए।
हम्म हम्म
Then you have to think about this Colgate and HUL.
hmm.
लेकिन अगर आप यंग हो, डायनामिक हो, you you are working in a very good company, आपका अच्छा खासा सैलरी इनकम है, you should definitely look for growth oriented stocks. और डाइवर्सिफिकेशन तो चाहिए ही चाहिए। वो बहुत बड़ा कोट है कि आप सारे अंडों को एक बैग में नहीं रख सकते, अंडे आप आपस में टकरा के टूट जाएंगे। तो you have to make a diversification. Diversification से बहुत हेल्प मिलती है। क्यों? इसके पीछे बहुत बड़ी साइंस है कि हर चीज़ साइक्लिकल है।
एक तो ये बहुत अंडररेटेड चीज़ है इंडिया में कि हमारे यहाँ पर पे उनको लगता है कि बस स्टील चल गया एक बार, उनका पैसा बन गया, वो स्टील में ही निवेशित है। बोले मैं तो नहीं निकाल रहा हूँ, बस स्टील अच्छा लगता लकी है, जो भी है।
मेरे को स्टील अच्छा लगता है, लकी है,
<laughs> लेकिन आप ये समझिए ना कि ये पूरा साइकिल है। जब किसी भी देश में रिसेशन आता है, स्लो डाउन आता है, तो गवर्नमेंट क्या चाहती है कि हर किसी के हाथ में पैसा आ जाए, करेक्ट? क्यों? क्योंकि economy lower class, middle class, top class सब चलाते हैं। आप समझिए कि अगर एक मैं ब्रिज बनाता हूँ, उसमें लेबर लगेगा, ठेकेदार लगेगा, इंजीनियर लगेगा, मटेरियल्स लगेंगे और बड़ा इन्वेस्टर भी लगेगा।
हम्म, और बड़ा इन्वेस्टर भी लगेगा
तो ये हर वर्ग को पैसा पहुंचा रहा है। तो ये क्या हुआ, एक इंफ्रा पुश हुआ। ये कब आता है? जब किसी भी देश की इकोनॉमी ठंडी पड़ती है, स्लो डाउन आता है, जैसे कोविड के बाद हुआ। अब सीधी सी बात है कि इंफ्रा में सबसे बड़ा चीज़ क्या इस्तेमाल होगा? मेटल्स, सरिया। तो कभी भी रिसेशन के टाइम पर आपके मेटल्स में एक उछाल आती है और वो सबसे स्वर्णिम पल होता है मेटल शेयर से बड़ा पैसा बनाने का।
हम्म, हम्म,
और एक बार इकोनॉमी स्टेबल हो गई तो आप फिर ऐसा बहुत out of the box metals को चलते हुए नहीं देखेंगे। तो ये हर हर फील्ड, आप किसी भी सेक्टर में जाओ, आप आईटी में चले जाओ, आप केमिकल्स में चले जाओ, हर चीज साइक्लिकल है। आप जैसे कारों की सेल्स देखें हमने हमने आप मानेंगे नहीं, आज आज बड़ी हेडलाइंस बन रही हैं कि हर बड़ी कार की एक बड़ी इन्वेंट्री हो चुकी है।
हाँ, आज अभी इन्वेंट्री बहुत
बहुत ज्यादा है, सेल्स ठप पड़ चुके हैं, they are giving huge discounts और ऑटो शेयर्स पिटाई भी हो रही है, जबरदस्त टूट भी रहे हैं शेयर्स। लेकिन आप ये समझिए ना कि मेरे घर में अगर एक कार खड़ी है, ज्यादा से ज्यादा मैं क्या करूंगा, मैं एक ईवी कार ले लूंगा, करेक्ट, एक सेकंड ऑप्शन। उसके अलावा और कुछ है क्या मेरे पास ऑप्शन? नहीं, मैं रुक जाऊंगा।
नहीं है, हाँ।
अब ऐसी चीज तो है नहीं कार की मैंने आज ली और अगले महीने फिर बदल दी, ठीक है, आज
फिर बेच के फिर नहीं तो ले नहीं सकते। एक आदमी एवरेज चार से पांच साल तो चलाता
चलाता ही है। और हम ये नहीं भूल सकते कि इंडिया का जो मेजर पॉपुलेशन है वो मिडिल क्लास है, और उसके लिए एक सपना होता है कार लेना।
मिडिल क्लास है,
तो आप ये समझिए ना कि कोविड ने लोगों के अंदर एक डर बैठाया कि शायद लाइफ is very uncertain. लोगों ने घर में काम किया, वर्क फ्रॉम होम किया, लोगों ने सेविंग्स करी, लोग अपने घर में वापस चले गए, उनका रेंटल जो एक्सपेंस था वो बचा, तो कहीं ना कहीं सेविंग्स बढ़ी थी और वो एकदम से मार्केट में एक्सपेंडिचर दिखी, कारों की सेल्स, बाइक की सेल्स, हाउसिंग सेल्स, सब एकदम से बढ़ा। लेकिन ये चीज भी तो ठहरेगी ना। मैं ऐसा तो नहीं आज मैंने कार ली फिर ले लूंगा, फिर तीसरे दिन लूंगा, तो ये सब कुछ साइक्लिकल है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप ये मत समझ के बैठिए कि टाटा मोटर्स ने मुझे आ, पैसा बना के दिया, मैं तो सौ रुपए से इन्वेस्टेड हूँ, मैं छोड़ूंगा ही नहीं। नहीं, मैंने खुद ने टाटा मोटर्स को सजेस्ट किया था और मेरा फर्म टारगेट था थाउजेंड रुपीज का। मैंने खुद वीडियो बनाया अराउंड इलेवन हंड्रेड की you should take a profit here, और मैंने शॉर्ट कॉल दिया टाटा मोटर्स से। मैं बहुत मैं बहुत आसानी से शॉर्ट बेरिश होता नहीं हूँ because I enjoy being bullish into the markets. लेकिन मैंने एक प्लेटफॉर्म है उस पर शेयर किया, मेरे 790 के टारगेट्स थे और स्टॉक आज 790 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो कहने का मतलब है कि आप मन मत लगाइए शेयर से, है ना, और साइकिल को समझिए, मोहब्बत बिल्कुल नहीं करना है।
मोहब्बत नहीं करना है,
और मोहब्बत में फिर आपको
<laughs> हाँ, जब आप पालना है, पोसना है, और फिर जब वो हो जाए मोटा तगड़ा तो फिर
हाँ। और मुद्दा ये है ना कि मोहब्बत के बाद का बिट्रेयल बहुत बुरा लगता है।
देखिए, मैं कोई ऐसा यहाँ नॉनवेज प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, मैं स्टॉक्स की बात कर रहा हूँ। उस पालिए, पोसिए, उसको बड़ा करिए, मोटा करिए और लास्ट में काट दीजिए।
हाँ, वैसे तो हम लोग दोनों ही वेजिटेरियन हैं, तो हम लोग इसको भी प्रमोट नहीं कर रहे हैं। <laughs> लेकिन बात ऐसी है कि आपको बहुत कुछ मतलब, और मैं हमेशा ये कहूँगा कि आप मार्केट को ना मत ये समझिए कि 9 से 3:30 का ये चीज़ है, ये 9 से 3:30 के बियॉन्ड है ये।
हाँ, हाँ। हुँ। हाँ। हुँ। हुँ।
आप जितना पढ़ेंगे, जितना समझेंगे, आपको बस ये लगेगा यार मैं बहुत कम जानता हूँ। और आज मेरे को 10 साल हो गए, मैं बीएसई में जॉब किया, मैंने म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में काम किया, मैंने बहुत अच्छे इन्वेस्टर से मैं मिला हूँ, बहुत बड़े टेक्निकल Analyst लोगों से।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ।
NISM एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक तो उस उस प्लेटफॉर्म और उस कॉलेज की मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है, क्योंकि वहाँ पे जो पढ़ाने आते हैं वो सेबी डेप्यूटेड लोग होते हैं, जो सेबी में जॉब कर रहे हैं, बड़े बड़े पोजीशंस पे जॉब कर रहे हैं।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
मतलब आप ये मानिए कि अगर मैं सहारा श्री जो थे, सहारा जो थे, सुब्रतो राय सहारा, तो उनके ऊपर इतना बड़ा एलिगेशन लगा, वो जेल में थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और तो आप ये मानिए कि ये पूरा केस किसने शुरू किया था?
हुँ।
सेबी ने शुरू किया था।
हाँ, हाँ, हाँ।
और जो उस केस को हेड कर रहे थे, लीड कर रहे थे, one of the prime member उस केस के थे, वो हमको पढ़ाने आते थे और उन्होंने पूरी स्टोरी बताई और सुन के ऐसा लगा कि यार बताओ तो मतलब बड़ी बड़ी फैकल्टीज फाइनेंस के लिए इंडिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है NISM में।
hmm. हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मेरे सिर्फ कहने का मतलब ये है कि आप सही दिशा में कदम बढ़ाइए।
हुँ। हुँ।
आप बोलेंगे कि हमारे पास इतने पैसे नहीं है या हम और पढ़ाई नहीं कर सकते, मत पढ़िए।
हुँ।
यूट्यूब अपने आप में बहुत बड़ी जगह है, आप सही लिसनर बन जाइए, सही लोगों को सुनिए, तो भी आप बहुत कुछ कर जाएंगे stock market में।
हुँ। हुँ। लेकिन यूट्यूब बड़ी जगह सीखने के लिए है, लेकिन एक अ, व और बड़ी समस्या है कि यूट्यूब या फिर ऐसा ब टेलीग्राम हो गया या फिर ऐसे किसी भी चैनल्स में, ये एक अ, स्कैम का भी बहुत बड़ा ज़रिया बन गया है।
हम्म।
ये इस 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 पॉइंट पर भी हमको ध्यान देना बहुत ज़रूरत है।
मैं इतना ही बता दूं, सबसे पहली चीज़ तो आप आपको सेबी बार बार ये रिपोर्ट्स दे रही है कि 93% people are into loss when you talk about trading, ठीक है।
हुँ। hmm. हुँ, हुँ।
और अगर आप सिर्फ stock market के इन्वेस्टिंग की दुनिया की बात करें, जहाँ पर हम लॉन्ग टर्म रिटर्न्स की बात करते हैं, बेसिक अप्रोच क्या होता था लोगों का, एफडी छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, अभी इंडिया की महंगाई छः परसेंट के आसपास है, तो मैंने एफडी करी तो मैंने कुछ नहीं पैसा बनाया, मेरा रिटर्न तो फ्लैट हो गया या नेगेटिव में चला गया क्योंकि मैं टैक्स भी भरूंगा।
हुँ। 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 ठीक है। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ,
तो जो लोगों का मोटिव था इन्वेस्टिंग के पीछे वो ये था कि हम एफडी को बीट कर जाएं, करेक्ट।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आप सीएजीआर उठा के देखिए म्यूचुअल फंड्स का, हाँ करेक्ट करेक्ट, हाँ
अब कोई ना कोई बेंचमार्क तो आपको रखना पड़ेगा ना, आप किसको बीट करेंगे? एक बेंचमार्क, एक लिमिट तो सेट करें, भई ये बंदा मेरे से पढ़ने में तेज़ है, मेरे को इसको बीट करना है, इससे आगे जाना है।
करेक्ट।
हुँ।
म्यूचुअल फंड के एवरेज रिटर्न्स देखिए अठारह, बीस, बाईस।
हुँ।
आज के इन्वेस्टर्स का एक्सपेक्टेशन
लेकिन सीएजीआर तो 18, 20, 22 नहीं है।
नहीं, सीएजीआर आप पाँच साल का देखिए किसी म्यूचुअल फंड का, हाँ और ड्रॉप हो जाता है।
हाँ, तो 13, 14, 15% के आस-पास हाँ, ड्रॉप हो जाता है।
वो तो ये बुल मार्केट था इसलिए थोड़ा बेटर हो गया पाँच साल का, हाँ हाँ, नहीं तो देखिए तो बारह चौदह के आसपास ही है।
हाँ। हाँ, इधर थोड़ा-सा इधर 1 साल का आप देखेंगे तो लेकिन अगर आप टोटल 10 साल का उठा के देखिए तो आप हाँ, 12 से 14 हाँ।
तो आप ये देखिए कि जब इतने सारे जो आप, आप कितनी कितनी महंगी मशीनें, ब्लूमबर्ग का एक टर्मिनल आता है, वो भी हमने NISM में देखा था, वो दस लाख रुपए उसका सब्सक्रिप्शन होता है साल भर का, वो अलग ही पूरा सिस्टम है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो आप सोचिए कि जो रिसर्च करता है वो कितने महंगे महंगे प्लेटफॉर्म सॉफ्टवेयर यूज़ करके वो ये रिटर्न्स पे पहुंच रहा है।
हुँ। हुँ।
और आज की जनता का एक्सपेक्टेशन क्या है कि आप ऐसा कुछ बता दो मेरा पैसा डबल हो जाए, ट्रिपल हो जाए।
हुँ।
तो प्रॉब्लम उन स्कैमस्टर्स में तो है ही, वो तो गलत कर ही रहे हैं, लेकिन उससे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जनता का एक्सपेक्टेशन बियॉन्ड द लिमिट्स हो चुका है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। एक्सपेक्टेशन कि हम 5000 रुपए लगाएँ और हमको अगले दिन 15,000 मिल जाए, 10,000 मिल जाए।
हाँ। हाँ। आप एक्सपेक्टेशंस को तो लाइए ना, वो आप जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो पॉसिबल ही नहीं है। आप आप फिर वैसी चीज़ें सोच रहे हैं जो फिर वो होगा नहीं, फिर आप मार्केट से बाहर हो जाओगे। तो आपका एक्सपेक्टेशन गलत है और अगर आपको कोई इस एक्सपेक्टेशन पे हाँ बोल रहा है, आप पहले वही समझिए कि भाई साहब ये तो स्कैमस्टर है, क्योंकि मीट हो ही नहीं सकता।
हुँ, हुँ। हाँ। स्कैमस्टर्स है।
आप सोचिए ना कितने बड़े बड़े म्यूचुअल फंड हाउस को रन, रन करने वाले फंड मैनेजर्स, उनके पास उनके बाल सफ़ेद हो गए ये करते करते, उनका सी ए जे आर यहाँ पहुँच रहा है, आप कैसे किसी को ट्रस्ट कर सकते हो?
हाँ, हाँ।
तो स्कैमस्टर से बचना ज़रूरी है और उसके लिए आप ही बच सकते हैं।
हुँ।
देखिए मैं तो आऊँगा नहीं आपको ये बताने कि भाई साहब ये गलत है, आप एटलीस्ट एक बेसिक रन तो करिए।
हर बार। हुँ, हुँ।
एक, एक, एक बोलते हैं ना कि हम कुछ भी चीज़ करने से पहले एक बेसिक टेस्टिंग करते हैं, हाँ ये सही जगह है, ये ऐसी है, ये ऐसा बोल रहा है।
हाँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आप भी तो दो चार अपने पॉइंटर्स रखिए कि ये ये चीज़ ये बोल पा रहा है या सही बोल रहा है या नहीं बोल रहा है, तो आप वहां से जज करिए कि मैं हाँ returns करेक्ट, वो
हुँ। हुँ। इवन रिटर्न से जज कर सकते हैं। Return is the best medium to जज। सीधा उसको बोलिए मेरे को, मैं मेरा पैसा कितने दिन में डबल करोगे? वो बोला एक महीने में करूंगा, स्कैम है।
हाँ। हाँ, वो हाँ, स्कैम है,
वो बोला पंद्रह दिन में करूंगा, स्कैम है। छह महीने में करूंगा, स्कैम है। दो एक साल में करूंगा, वो भी स्कैम ही है।
correct करेक्ट करेक्ट करेक्ट
मतलब अगर इतनी स्पीड में पैसा डबल करने की बात हो रही है, it means it it is a scam, सीधी सी बात है।
definitely. और ये सबसे बड़ा रन है, मतलब मेरे ख्याल से आप किसी भी बंदे से एसोसिएट हो रहे हैं इस मार्केट में, you have to ask this question first कि भाई साहब क्या बनेगा पैसा, कितने टाइम में बनेगा, या उसको एक आप नंबर दीजिए कि ये कब तक डबल हो जाएगा, और वहीं से आपको जज हो जाएगा कि भाई साहब कितने इस बंदे का कितना पैर ज़मीन में है और कितना पैर हवा में है।
हम्म। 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 हालांकि इसके बारे में हमने NISM की पढ़ाई में, जब NISM के एग्जाम्स देते हैं तो उनकी बुक्स में पढ़ा भी हुआ है कि जब आप कोई भी गोल सेट करते हैं तो then you should have two things.
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
पहला तो you should have the goal amount कि कितने अमाउंट का आपका गोल है।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
दूसरा you should have the time period कि कितना टाइम पीरियड है आपको उस गोल को अचीव करने में।
करेक्ट। अचीव करने में, करेक्ट।
जैसे सपोज करिए कि आ, मेरा कोई बच्चा है, वो अभी क्लास फाइव सिक्स में पढ़ता है और मुझे पता है कि जब छः साल बाद जब वो बारहवीं पास कर लेगा तो मेरे को पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं आज से उस पैसे को इन्वेस्ट करना शुरू करूंगा।
ठीक है। जी।
अब मेरे पास छः साल का वक्त भी है और मुझे पता है कि सपोज करिए मुझे उसे आ, कोई ऐसा पढ़ाई कराना है जिसमें उसको बीस लाख रुपए फीस लगनी है, तो आज की डेट में वो बीस लाख रुपए है तो छः साल बाद कितना अमाउंट होगा। एक तो उसका फ्यूचर वैल्यू निकलना, दूसरी बात कि उस छः साल में अगर मुझे वो ट्वेंटी लाख रुपीस चाहिए तो आज मैं कितना इन्वेस्ट करना शुरू करूं, प्रेजेंट वैल्यू कितना इन्वेस्ट करना शुरू करूं, कितने की एसआईपी करूं जिससे कि वो ऑलमोस्ट छह लाख रुपए पहुंचे।
करेक्ट। हम्म। तो आज प्रेजेंट वैल्यू क्या निकाल, हाँ करो, शुरू करूँ, सही बात है, करेक्ट।
दूसरी चीज, अब जब वो गोल वैल्यू जितनी करीब आती चली जा रही है, करीब आने का मतलब आज तो मैं सबसे ज्यादा एग्रेसिव रहूंगा क्योंकि छह साल का टाइम है, पांच साल बचेगा थोड़ा एग्रेशन मेरा कम होगा, चार साल बचेगा और कम होगा, जब आखिरी का एक साल बचेगा तो मैं एकदम ही डिफेंसिव हो जाऊंगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्यों डिफेंसिव हो जाऊंगा? क्योंकि वो मेरे पास रिस्क टेकिंग कैपेसिटी नहीं रही है। आज मान लीजिए मैंने थोड़ा लॉस भी कर लिया या थोड़ा मेरे पैसे की वैल्यू कम भी होगी तो मेरे पास अगले पांच साल हैं उसको कवर करने के लिए, लेकिन पांचवें साल में अगर मैंने ऐसा किया तो मेरे बच्चे की पढ़ाई रुक जाएगी।
नहीं रहेगी। हम्म, हम्म, हम्म। सही बात है, सही बात है।
तो ये समझना बहुत ज़रूरी है।
ये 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 और ये सबसे अच्छी बात है कि NISM की आप कोई भी एग्जाम्स देंगे, ये एटलीस्ट ये वाला पार्ट आपको मेजर एग्जाम्स में इनके मिल जाता है।
हाँ।
तो ये बहुत बड़ी चीज़ है सीखने की। और कहीं ना कहीं शायद NISM की किताब में हमने पढ़ा था कि एक बहुत बेसिक क्राइटेरिया रन किया जाता है कि आप कितना परसेंट अपने टोटल फंड्स का आपको इक्विटी में लगाना चाहिए। तो आपकी जो भी एज है आप उसको 100 से माइनस कर दीजिए।
हाँ, हाँ, हाँ।
अगर आप 30 ईयर ओल्ड हैं तो आपका 70% एलोकेशन इक्विटी में होना चाहिए।
तो सिंपल है। 70% आपकी इक्विटी में है। आप 40 के हो गए तो 60% इक्विटी में, बहुत सिंपल सा चीज़ है।
करेक्ट, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल और बहुत काम की चीज़ है ये।
हम्म। चलिए एक रैपिड फायर राउंड है हमारा, हम podcast सेशन में रैपिड फायर करते हैं। तो इसमें आपको सोचना कम है और जवाब जल्दी से देना है, फिर हम डिटेल्ड बात करेंगे।
अच्छा, और जवाब जल्दी देना है। नहीं वैसे अब Trader और टेक्निकल एनालिसिस थोड़ी बहुत जान लेने के कारण ये तो एक्सपेक्ट कर ही सकता हूँ मैं कि थोड़ा क्विक रिस्पॉन्स मिल जाएगा आपको मेरे साइड से।
<laughs> जल्दी से स्टॉप लॉस भी आना चाहिए और जल्दी से टारगेट भी आना चाहिए, ये दोनों आना चाहिए।
<laughs> टारगेट भी आ जाना चाहिए। नहीं नहीं बिल्कुल ठीक है।
ठीक है, तो आ, बात करते हैं हम लोग, शुरुआत करते हैं सीधे एकदम रैपिड फायर शुरू करते हैं।
हाँ,
स्टॉक्स या बॉन्ड्स?
I would say stocks. मैं अपने एज के हिसाब से स्टॉक्स प्रेफर करूँगा डेफिनेटली।
हाँ, अगर कोई 50-60 साल का होता तो वो बॉन्ड्स के बारे में बात कर सकता।
जी।
NISM या BSE, किससे ज़्यादा सीखने के लिए मिला?
आ, मैं दोनों को ही दूंगा, लेकिन मेरे ख्याल से NISM ना मिलता तो BSE नहीं पहुंचता, तो I would definitely give credit to NISM।
हम्म, NISM।
हाँ।
Trading करना पसंद करते हैं?
हाँ, Trading करना पसंद करता हूँ। I am more of a opportunist, तो मुझे ऐसा लगता है कि मौके हैं तो भुनाने चाहिए, तो Trader बनना भी कोई बुरी बात नहीं है।
hmm. हम्म। हम्म, हम्म। ऐसे किसी stock market के बारे में कोई ऐसी मिथ जो आपको एकदम इरिटेट कर देती है?
आह, stock market सट्टा है ये।
<laughs>
और ये मेरे को, मैं बहुत, मेरा जो घर है नेटिव है, मैं गांव, मेरा धनगांव नाम है मेरे गांव का, तो वहाँ भी, भी इतना कुछ आप फाइनेंशियल लिटरेसी छोड़िए, वहाँ लिटरेसी नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो ब, ब, एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी हुई थी कि मेरे दादाजी के साथ मैं शादी के कार्ड्स देने गया था अपने रिलेटिव के।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो दादाजी से वहाँ के लोगों ने पूछा कि क्या करता है आपका पोता?
हाँ, हाँ।
तो मेरे दादाजी का एक प्रॉम्प्ट आंसर था जो आज भी मेरे कानों में बार बार गूंजता है कि सट्टा खिलाता है।
हाँ। <laughs> अच्छा, आपके दादाजी बड़े इंटरेस्टिंग आदमी है।
तो अरे बहुत, मतलब he is very fit and fine and is very jolly.
हाँ। हाँ।
92 years के हो गए और मतलब उनके साथ बैठने में और वो जो अपनी एक्सपीरियंस बताते हैं, 7 रुपए से उनकी सैलरी थी और पैदल साइकिलों पे जाना, और वो जो हम सुन
हाँ। हाँ। नहीं, एक वो, वो वाली स्टोरी ज़रूर मैं चाहूँगा आप वापस रिपीट करें, जो आपके, आपने स्टॉक्स में इन्वेस्ट करके और पापा को कार दिला दिया, है ना?
हाँ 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 हाँ
उसके बाद कुछ स्टॉक्स उनको बताए तो उन्होंने नहीं लिए, तो दादाजी ने बोला तू उनको मत बताया कर, मेरे को बताएगा।
हाँ हाँ हाँ।
वो, वो क्या था?
मेरे यहाँ पर भी क्या है, मेरे पापा थोड़े डिफेंसिव अप्रोच वाले हैं और मेरे दादाजी is very aggressive.
हाँ।
मतलब वो आज भी, मतलब उनकी इतनी एज हो गई लेकिन he is very interested कि भाई कोई आ रहा है पैसे दे दो, या खर्चे करने में उनको बहुत पसंद है और उनको पेंशन भी आती है, वो enjoy, he is enjoying life.
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो मैंने फादर के लिए अभी गाड़ी ली, टाटा की ही ली, और तो फादर का मैं एक सर्टेन इन्वेस्टमेंट कर रहा था, मैं ही देख रहा था और वो अच्छा खासा रिटर्न दे दिया।
हम्म।
मतलब वो अगर हम सही में देखें तो साठ सत्तर हज़ार एक छोटा अमाउंट था, और वो क्योंकि पापा से फादर से आप बार बार ओ टी पी लो सेल करने के लिए और उनसे, तो वो एक तो उतने टेक्नोलॉजी फ्रेंडली नहीं होते, वो इरिटेट हो जाते हैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो एक वो भी रीज़न बना कि हम शायद बहुत लंबे टाइम तक राइड कर पाए स्टॉक्स को, क्योंकि आप ओटीपी नहीं ले सकते थे सेल करने के, हाँ जल्दी निकाल ही नहीं पाए।
अच्छा। अच्छा, जल्दी निकाल ही नहीं पा रहे।
तो हमने अच्छे मल्टी बैगर्स बनाए तो एक अच्छा कॉर्पस बन गया और बहुत छोटे अमाउंट से बना, और फिर उससे फादर के लिए कार ली।
हम्म। हाँ।
तो आप सोचिए कि मेरे पिताजी ने बोला, मैंने बोला विड्रॉल कर दिया है मैंने सेल करके और पैसे आ जाएंगे, उनको भरोसा नहीं हो रहा था।
हम्म। तो उनको उस पर भरोसा नहीं हो रहा था।
और मैं ये अभी की बात है, हमने अभी लिया गाड़ी, तो वो बोल रहे कि कहाँ से निकलेगा पैसा, मैं कहाँ पे जाऊँ, किस बैंक में जाना होगा।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो आप सोचिए कि ये स्थिति है और उनका लड़का खुद ये सारी चीज़ें कर रहा है, तो मतलब आपके खाते में आ चुका है।
<chuckles> हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा।
तो बोले अच्छा अच्छा। अब ये कहानी अब, अब, अब दादाजी से बात हुई तो दादाजी बताए कि अच्छा कार ले रहे हैं ऐसा वैसा, बोले इतनी महंगी ऐसा वैसा।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो फिर बोले कहाँ से, बोला ऐसा ऐसा किया था हमने, इन्वेस्ट किया था और वो बन गया, उसी से हम कार ले रहे हैं।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो बोले यार तू ऐसा मेरे को क्यों नहीं बताता है।
<laughs>
अब आप सोचिए, और वो मेरे को बार बार इंसिस्ट कर चुके हैं कि मैं डीमैट अकाउंट कैसे, उनको मैं समझाया किसके लिए 92 के एज में।
हाँ। 92 के एज में उनको डीमैट खोलना है।
मतलब आप सोचिए कि इतना आ, होना आज उस एज में जाकर के भी इतना इंटरेस्टेड हर चीज़ के लिए होना, वो बहुत बड़ी बात है।
<chuckles> हाँ। हाँ।
और उन्होंने मेरे को बोला डीमैट, बोला अरे दादाजी आप छोड़ो, आप तो कर लेंगे, आप सिस्टम समझ लेंगे, आप उसको जाने दीजिए।
हाँ।
फिर मैंने बीच में सिल्वर और गोल्ड की एनालिसिस करी थी और बहुत बढ़िया साठ हज़ार पे सिल्वर था, एक लाख हो गया, तो उसकी भी चर्चा हुई थी।
हाँ। हुँ, हुँ।
तो तब भी बोले और बार बार बोलते उस बात को कि यार तूने बताया था यार चांदी बढ़ेगी, मेरे को ले लेना था एक आध लाख की चांदी।
हुँ, हुँ। हाँ।
तो बहुत इंटरेस्टिंग आदमी है।
हाँ, हाँ। हाँ।
और मैं ये बता रहा था कि वो जो सट्टा खिलाता वाला जो टर्म आया था ना, और मतलब अ, हमारे छत्तीसगढ़ में एक बहुत फेमस स्कैम हुआ है जो आप लोगों को भी पता होगा, महादेव ऐप वाला, करेक्ट?
<laughs> हाँ। हाँ, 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 महादेव ऐप वाला तो उसमें बहुत सारे ब- बॉलीवुड के एक्टर, एक्ट्रेस और बहुत सारी चीजें हैं।
हाँ, बॉलीवुड एक्टर। और वो वो जो बंदा जिसने स्कैम किया उसकी एज बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब मेरे ख्याल से वो होगा तीस साल का।
हाँ। हुँ। अच्छा।
और वो वहाँ पर पे जिस, क्योंकि मैं रायपुर से बिलोंग करता हूँ, अभी रायपुर रहता हूँ, रायपुर से थर्टी फाइव किलोमीटर्स दूर भिलाई है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो वो भिलाई में उसकी जूस जूस की शॉप थी।
अच्छा।
हाँ, और वो एक कमर्शियल स्पेस में इस, इसकी दुकान चलाता था। और आप समझिए कि वहाँ से वो कहाँ क्लिक करके वो कहाँ पहुँच गया।
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ।
तो जैसे ही उन्होंने बोला दादाजी ने कि अरे तो बोले आप भी महादेव वाले हो क्या?
अरे! <laughs> सीधा महादेव।
<laughs> वहाँ पहुँचा। तो मैं फिर उसके बाद मेरे को कम से कम, मुझे आप ये मानेंगे नहीं, मेरे को उनको बीस मिनट अपना समय देना पड़ा। फिर मैंने उनको सारी चीज़ें समझाया और फिर जो हुआ, क्योंकि उसके बाद जो हुआ वो भी मेरे लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज था, क्योंकि वो बड़ी फैमिली थी, वो राजपूत हैं, रायपुर के बड़े बड़ी फैमिली है, तो जॉइंट फैमिली है, पास पास में घर है।
<laughs> हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो फिर अब आज के समय में आप जान रहे हैं, थोड़ा भी आपको टेक्नोलॉजी, आप मोबाइल यूट्यूब चला रहे हैं, you are definitely into investing, आप शेयर्स खरीद रहे हैं।
hmm, hmm. हाँ, ऑब्वियसली हाँ, हाँ।
जैसे ही उनको ये पता चला कि मैं एक SEBI-registered Research Analyst हूँ और एडवाइस करता हूँ, वो आप मानेंगे नहीं, बड़ा हॉल था, वहाँ पे कम से कम छः सात लोग पेन कॉपी लेकर के बैठ गए और शुरू कर दिया।
हुँ। हाँ। <laughs> बताओ स्टॉक की लिस्ट।
बोले आप बताओ, हाँ आप स्टॉक बताओ।
<laughs>
तो दादाजी बोले यार तेरे से तो, मेरे से तो कोई बात ही नहीं कर रहा है। बोले मैं इन लोगों का खास हूँ और बड़ा नाइन्टी टू ईयर्स को बहुत रिस्पेक्ट देते हैं और सब एकदम आप तो बताओ, आप तो बताओ।
<laughs> अ, हाँ।
तो, तो फिर मैं बताया, तो बोले हाँ, तो उनको फील हुआ कि नहीं मेरा लड़का कुछ तो अच्छा कर रहा है।
<laughs> चलिए अगले सवाल पे आते हैं। इंट्राडे में ज़्यादा मज़ा है या पोजिशनल स्टॉक्स में ज़्यादा मज़ा है?
देखिए इंट्राडे में मज़ा तो नहीं है, आप इंट्राडे को मज़ा तभी बोल सकते हैं जब प्रॉफिट्स बना रहे हैं।
हाँ।
<laughs> लॉस होने पे वो सारा मज़ा सज़ा दिखने लगता है। तो मेरे हिसाब से स्विंग ट्रेडिंग जो होता है, एक तरह से आप बोलते हैं ना कि आप चार्ट्स सब कुछ बोलता है, तो प्राइस एक्शन ट्रेडिंग होती है जिसमें आप सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीने के लिए आप जो होल्डिंग करते हैं, और एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आइडिया हो गया जिसमें आप ग्रोथ ड्राइवर, जो हमने दो तीन स्टॉक्स की बात करी, तो ये दोनों ज़्यादा इंटरेस्टिंग है अगर आप ट्रेडिंग के कंपैरेटिवली बात करो।
हाँ। हम्म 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 हाँ। हम्म हम्म
उसके मैं उसको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप ये देखिए कि Jane Street, Millennium hedge funds, India में इतने बड़े बड़े फॉरेन के हेज फंड्स एक्टिव हो चुके हैं, तो आप एक लाख रुपए का ट्रेडिंग में अकाउंट बैलेंस लेकर के चल रहे हो और आप ट्रेड अगर कर रहे हो, आप किससे लड़ रहे हो?
हम्म हम्म
उस करोड़ों के सॉफ्टवेयर से।
हम्म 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 hmm हम्म
आप समझिए ना कि this game is not that easy. आप बहुत बड़े एंटिटी से लड़ रहे हो और आप अगर दो हज़ार चार हज़ार कमा लियो तो आप आपको लग भले रहा है कि मैंने कमा लिए हैं, लेकिन वो शायद वो आपके लिए एक ट्रैप हो, जैसे मछली के लिए हम चारा डालते हैं वैसा भी हो सकता है।
हम्म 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 हम्म
तो लेकिन थोड़ा आप लॉन्ग टर्म अवधि दे देंगे तो नॉइस कट हो जाती है, ईजी हो जाता है, कंफर्ट आ जाता है, रिस्क कम हो जाता है।
हम्म हम्म
तो ऑब्वियसली
मतलब सीधी सी बात है, मैं ये कहता हूँ कि if you are a part time trader, मतलब अगर आपके पास समय कम है, आपके पास चार्ट्स देखने के लिए समय नहीं है, आपके पास जैसे हम Option chain के एनालिसिस करते हैं तो Option chain देखने के लिए समय नहीं है, आप जॉब भी कर रहे हैं साथ साथ और आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है, तो that is the biggest mistake.
हम्म हाँ। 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 हम्म बहुत बड़ा मिस्टेक है।
If you are a full time trader, intraday is for you.
hmm correct
आप फिर कर सकते हैं, आप जब पूरे फोकस हैं, आप 24 घंटे सिर्फ stock market के बारे में सोच रहे हैं, then you can do intraday.
correct correct correct
लेकिन फुल टाइम Trader होने के लिए फिर से वही साइकिल, आपके पास क्या होना चाहिए, सरप्लस पैसा होना चाहिए।
surplus, deep pockets.
तो सबसे पहला काम कि पैसा जनरेट करना, पैसा जनरेट करके इतना सरप्लस बनाना कि वो सरप्लस क्या करे कि आपकी रेगुलर इनकम ऑटोमेटिकली कहीं और से आ रही है और सरप्लस आपके पास है, यानी कि आपके खर्चे चल रहे हैं, आपकी दवाइयों के खर्चे चल रहे हैं, सब कुछ चल रहा है, उसके ऊपर से जो पैसा है, अब जाके उसको आप कहीं इंट्राडे में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
हाँ, उसके ऊपर इन कैश कर सकते हैं।
यानी कि अगर किसी को भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट की शुरुआत करनी है ना, तो मेरे हिसाब से सबसे पहले तो उसको सबसे लॉन्ग टर्म वाला इन्वेस्टमेंट करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
पहले तो उसको देखना चाहिए कि उसका जो पोर्टफोलियो है वो मान लीजिए साल भर में उसने लाख रुपए का भी पोर्टफोलियो बनाया, तो वो लाख रुपए कैसे डेली अप एंड डाउन होता है, कैसे उसकी वैल्यू बढ़ती है और घटती है, पहले इसको देखने की आदत डालनी चाहिए, तब जाके कहीं धीरे धीरे इंट्राडे में कन्वर्ट होना चाहिए।
हम्म सही बात है, बहुत सही बोल रहे हैं। और और होता ये है ना जनरली कि हमको जब हम प्रॉफिट्स बनाते हैं, हमको कभी देखिए ट्रेडिंग में ना सबकॉन्शियस माइंड बहुत खतरनाक तरीके से काम करता है।
हम्म हम्म
मतलब आप जब लॉस कर रहे हैं, अगर आपने एक तो हमारा लॉस टेकिंग एबिलिटी, मान के चलिए आपसे कोई हज़ार रुपये आज मांग ले, मैं हमारी बात नहीं कर रहा हूँ लेकिन एक जनरल बात करें, हज़ार रुपये हम फिर भी एक बार सोचते हैं, या उस, हो सकता है कि अगर मैं बहुत ज़्यादा पैसे नहीं तो मैं हो सकता है बोलूँ भाई काम है, या पाँच सौ ले ले, करेक्ट।
हम्म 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 हम्म
लेकिन मार्केट में हज़ार रुपये आप देते हो, आप उतना नहीं सोचते हो, करेक्ट, आप एक अलग जोन में रहते हो।
हाँ, इस पे इस पे मुझे बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात आती है कि जैसे मान लीजिए कि कोई कहता है कि सिर्फ पाँच सौ रुपये तो लॉस हुआ, तो जब लॉस होता है ना, या मान लीजिए आप सोचते हैं कि चलो हज़ार रुपये मेरे लिए काफ़ी, मैं डेली हज़ार रुपये का लॉस कर सकता हूँ।
हाँ। हाँ।
आप एक काम करिए, पहला काम कि एक काम करिए कि 30 दिन तक लगातार किसी को हज़ार रुपए कैश निकाल के दीजिए रोज, 3 दिन में आपकी हालत खराब हो जाएगी और चौथे दिन आप बोलेंगे मेरे को ये काम नहीं करना है, है ना?
हाँ। दे निकाल करके दीजिए, सही बात है। सही बात है। सही बात है। तो यही जो है ना कि एक तो ट्रेडिंग के टाइम पे सबकॉन्शियस का जो आपके ऊपर डोमिनेंस है, तो वो भी बड़ी चीज़ है।
हाँ।
और फिर आपको मैंने जैसे बताया कि लड़ाई आपकी इतने बड़े एंटिटीज से चल रही है, बड़े हेज फंड से चल रही है, बड़े सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर से चल रही है, you have to have the deep pockets.
हाँ। hmm.
तो कमाइए, पहले सीखिए, एक्सपीरियंस लीजिए, इसी फील्ड में जॉब करिए।
हम्म।
और जॉब्स जैसा मैंने हमने शुरुआत ही इसी से करी, बहुत कुछ है इस पर बात करने के लिए, वो तो बहुत लंबा खिंच जाएगा, लेकिन आप शुरुआत तो करिए, आप पहले समझिए तो सही।
हाँ। हम्म।
आप
किसी एक स्टॉक से रिलेटेड कोई ऐसी स्टोरी जो आपको कभी भूलती नहीं है?
मेरे को टाटा मोटर्स बहुत पसंद आता है, मतलब मेरे पास खुद भी टाटा की गाड़ी है, दोनों गाड़ी जो है मेरे घर पे वो टाटा की है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो टाटा मेरे को एक तो रतन टाटा सर का होना, उस उसके कारण से भी मेरे को बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन रहा है टाटा ग्रुप में।
हम्म। हम्म।
और टाटा के एक एक कंपनी का मैं बात करूँगा, वो है ट्रेंट।
ट्रेंट।
अब ट्रेंट क्या है ना, ये एक इतना इंटरेस्टिंग डिबेट का पॉइंट बन गया है, अभी भी है।
हम्म, हाँ।
उसका कारण है 200 का पीई, 200 के पी मल्टीपल।
अच्छा, पहले तो 200 पी समझा दीजिए।
अच्छा, सबसे पहले आप देखिए पी का मतलब क्या होता है।
<laughs> पहले बैकग्राउंड बना लेते हैं फिर उस पर बात करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए पी का कहानी कैसा है, पी को आप सीधे सीधे देखिए, price divided by earning, that is P, ठीक है।
Earning.
ऊपर प्राइस है यानी कि शेयर प्राइस, नीचे वो कितना कमा करके दे रही है, अर्निंग पर शेयर, ठीक।
हम्म। हम्म, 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 हम्म,
अब मान के चलिए मैं कहीं पे जॉब मांगने जाता हूँ, मेरी मार्केट वैल्यू है 15 लाख रुपए पर एनएम की, ठीक।
हम्म, ठीक है, ठीक है। हम्म,
अब मैं उतने का बिजनेस ला करके दे सकता हूँ, earning I can generate for that company 15 lakh, लेकिन मेरे को पैकेज अगर मिल रहा है 30 लाख रुपए का, मुझे प्राइस जो मिल रही है वो क्या मिल रही है 30 लाख की, तो आपका पी क्या हो गया 2, मतलब आपको दुगना 2 का पी मल्टीपल मिल रहा है।
hmm, हम्म, हाँ, हम्म, 30 लाख दो हो गया। ओके, बिल्कुल सही है।
आप समझिए कि ट्रेंट का पी 200 टाइम्स है, मतलब अगर वो 1 रुपया कमा रही है, शेयर्स को 200 रुपए का दाम दिया जा रहा है।
हम्म, ओके, हाँ, अच्छा,
अब ये फिर से इतनी इंटरेस्टिंग चीज़ है क्योंकि ट्रेंट को मैंने इसको भी सुझाया हुआ है 3500 रुपीज़ में। अब ये किसी तरीके का रिकमेंडेशन नहीं है, स्टॉक ऑलरेडी 9000 के आसपास के लेवल्स को टच कर चुका है और ये फरवरी की बात है 3500 वाली।
हम्म, हाँ, हम्म, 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 हाँ, हाँ, हम्म, हम्म,
तो 200 की पी मल्टीपल पर ये डिबेट बन जाता है, जो फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, जो थोड़ा सा फंडामेंटल को समझते हैं, वो 200 का पी मतलब बहुत महंगी चीज़, खरीदना ही नहीं पसंद करते, लेकिन उसके बाद भी ये स्टॉक भाग रहा है।
हम्म, हम्म, मतलब उसको खरीदना ही नहीं। हाँ, मतलब उस, हाँ,
तो आप ये समझिए कि ये स्टोरी इसलिए समझनी ज़रूरी है कि महंगा पी मिल जाना भी इस बात को आपको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते कि आप ये शेयर नहीं चल सकता।
हम्म, हाँ,
उसको 200 का पी ही इसलिए दिया जा रहा है because it has the potential to reach the earning probability of 200 times.
हाँ, बढ़ सकती है।
वो 200 गुना बढ़ सकती है, तभी तो उसको 200 का पी दिया जा रहा है।
हाँ, किसी, किसी आईआईटी वाले को, आईआईएम वाले को दिया जा रहा है अगर 1 करोड़ रुपए का पैकेज, तो कुछ ना कुछ तो बात होगी और उतना सेल्स जनरेट करने की उसमें कैपेसिटी होगी।
हाँ, ऑब्वियस सी बात है। हाँ, भले भले वो आज आपको उतना रेवेन्यू ना दे, लेकिन डाउन द लाइन वो आपको 10x revenue दिला के देने लग जाए, तो that is the P game.
हाँ। हम, हम्म, हम्म, हम्म,
अब ट्रेंट इसलिए मुझे इंटरेस्टिंग लगता है कि जूडियो मैं खुद भी विजिट करता हूँ स्टोर, और मेरे साथ एक बहुत अच्छी चीज़ है या पता नहीं बुरी चीज़ भी है कि जो मैं शेयर्स को एनालिसिस कर रहा हूँ या जिसको करने वाला हूँ मैं उसके प्रोडक्ट्स यूज़ करना चाहता हूँ ताकि मेरे को एक कंफर्ट आए देते समय।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और ये मेरी आदत पुरानी रही है।
हाँ, हम्म। हम्म।
मैं जूडियो गया, अब जूडियो की कहानी इसलिए इंटरेस्टिंग हो जाती है कि आप ये मानेंगे नहीं कि डी मार्ट, अभी हालत ख़राब है उस शेयर की, डी मार्ट भी अपने स्टोर्स में अपेरल बेचता है, कपड़े बेचता है, फुटवेयर्स बेचता है, ठीक।
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ, ठीक है।
अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप डी मार्ट से एक शर्ट लेकर के आते हैं, ठीक, वो शर्ट बहुत शानदार लग रही है।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आपसे चार दोस्तों के बीच में किसी ने पूछा, अरे यार शर्ट बहुत शानदार लग रही है, बोले कहाँ से ली?
हाँ। हाँ। हाँ।
यू विल डेफिनेटली हेजिटेट ये बोलने में,
आप बोलेंगे तो बोले अच्छा डी मार्ट, डी मार्ट।
हाँ, और बोल दिए तो आप वो, क्योंकि आज इंडिया के लिए वो एक स्टेटस बहुत बड़ी चीज़ है, आप नहीं बोलेंगे कि वो डी मार्ट की शर्ट है, ठीक।
<laughs> हाँ, हाँ। हाँ, बिल्कुल। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
अब ये क्या अफोर्डेबल क्लॉथिंग है, सस्ती क्लोथिंग है और मार्जिन बहुत तगड़ा था।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
टाटा ने इसको इनकैश किया, टाटा ने एक शोरूम डेडिकेट कर दिया, क्या?
हाँ। हाँ।
जूडियो, करेक्ट।
ज़ूडियो।
मिलेंगे वहां भी सस्ते कपड़े, अफोर्डेबल क्लोथिंग।
हाँ। हाँ।
आज का जमाना रील वाला है,
वो शायद मैंने सुना है ना triple nine is the maximum price ना ऐसा।
हाँ, triple nine is the maximum price. और आज का जमाना रील का है, यूथ का है, they they are like trendy, उनको कपड़े चाहिए, ट्रेंडी बदलना है, आगे बढ़ना है, करेक्ट
हाँ। दो हर हर हफ्ते में दो हफ्ते में उनको हर हर रील में एक नया चाहिए ना।
करेक्ट। अब उसने जूडियो से शर्ट किया, वो सेम उसने भी अच्छी, एक दोस्त है वो भी जूडियो से शर्ट लेकर के आता है और वो शर्ट पसंद आती है, वो डेफिनेटली प्राउडली बोलेगा मैंने जूडियो से लिया।
हाँ। हाँ। हम्म। ज़ूडियो।
प्रीमियमनेस दे देना एक सस्ती चीज में, ये इसका गेम चेंजर था।
हम्म। हाँ। हाँ।
और यही चीज को लोग समझ नहीं पाए और ट्रेंट इसी चीज को और भी चीजों में आगे बढ़ा रहा है।
हाँ, हाँ, हाँ।
अभी उसने ज्वेलरी, ज्वेलरी में ये काम शुरू कर दिया है, सस्ती ज्वेलरी, फिर वही टच एंड फील, आपको प्रीमियम फील कराना।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म।
तो आप समझिए कि ऐसी छोटी-छोटी कहानियों से, हाँ, हाँ,
लेकिन एक बात मैंने सुनी है, देखी भी है कि Zudio is the only product of Tata जिसके नीचे कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ it's a Tata product.
हम्म, Tata product. अब देखिए टाटा एक एथिकल कंपनी है, वो हमेशा बेहतरी के लिए सोचती आई है।
हाँ। हाँ।
तो उसका ये रीज़न है जूडियो के पीछे नहीं लिखने का, क्योंकि जो कपड़े सस्ते कपड़े होते हैं उनको बनाने के समय में कार्बन एमिशन ज़्यादा होता है, पॉल्यूशन ज़्यादा होता है, और जूडियो जिस तरीके के कपड़े बना रहा है उससे ज़्यादा पॉल्यूशन होगा, कार्बन एमिशन ज़्यादा होगा, और इसीलिए टाटा उस जगह पे अपने ब्रांड को अभी भी लिखता नहीं है कि this is a Tata enterprise.
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ। अच्छा। हम्म, हम्म। ओके, ओके। hmm.
आप हाँ।
मैंने इसकी एक और थ्योरी भी सुनी है कहीं पर कि टाटा के जो सारे प्रोडक्ट्स हैं ना वो सारे एकदम प्रीमियम प्रोडक्ट्स हैं और ये जो प्रोडक्ट है वो प्रीमियम नहीं है।
हाँ। ओके। हम्म, हम्म।
मतलब वो शोरूम्स तो प्रीमियम है but the product is not premium.
हाँ। Okay.
So in that sense Tata उसको नीचे अ टाटा प्रोडक्ट नहीं लिखता है क्योंकि टाटा अपने सारे प्रीमियम प्रोडक्ट्स के नीचे सिर्फ अ टाटा एंटरप्राइज या टाटा प्रोडक्ट लिखता है।
डेफिनेटली ये भी एक पॉइंट हो सकता है, या बिजनेस सेंस में डेफिनेटली हो सकता है।
ऐसा मैंने कहीं पढ़ा है। हाँ। हम्म।
लेकिन जो टाटा का एक माइंडसेट रहा है कि अब मतलब अपने इंडिया सारे लोगों के लिए जो उनसे जुड़ रहे हैं उनके लिए एक अच्छा वैल्यू क्रिएट करना, चाहे वो कोई भी फील्ड हो, चाहे TCS, Tata steel, Tata Motors, Nano भी उसी थॉट से आया था।
हम्म। हम्म।
और आज हम एम जी एम जी के कॉमेट आती है गाड़ी जो ऑलमोस्ट सिमिलर दिखती है और उसकी कितनी डिमांड है।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो कहने का मतलब ये है कि उन्होंने हमेशा एक बेहतरी के लिए सोचा, तो हो सकता है ये भी एक पॉइंट हो और आपका वाला पॉइंट भी वैलिड हो।
हम्म। हम्म। आपके दोस्त आपको बोरिंग कहते हैं क्योंकि आप चार्ट्स के पीछे लगे रहते हैं, कहीं जाते हैं तो आप कोई कोई शॉप में जाएँगे तो एंटर करेंगे किसी ब्रांड में तो आप कहेंगे इसका शेयर इतना प्राइस चल रहा है, इसलिए बोरिंग माना जाता है आपको आपके दोस्तों में?
अब देखिए ऐसा है कि जो नॉन Trader या नॉन इन्वेस्टर, एक तो क्या है दोस्तों को पता रहता है कि उनको शेयर्स के लिए मेहनत नहीं करनी है, लेकिन अगर आप एक ट्रेड बडी के साथ जाएंगे जो शेयर्स को सही में पढ़ रहा है, समझ रहा है, देख रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है, रेगुलर है, तो उसको मेरे ख्याल से मेरे साथ समय ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि we will keep talking about this things.
हाँ। हाँ। हम्म, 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 हाँ। हम्म।
तो वो डिपेंड करता है कि कौन से दोस्त के साथ जा रहे हैं।
अगर पूरी जिंदगी में एक ही काम करना पड़े तो क्या करेंगे?
हम्म।
Stock market टीचिंग करते रहेंगे या रिसर्च एनालिसिस करेंगे? कौन सा सेलेक्ट करेंगे?
ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन हो सकता है, क्योंकि देखिए मुझे ऐसा भी लगता है कि बहुत किसी अच्छे इंसान को मैंने बोलते हुए सुना था कि जो आपको करना है लाइफ में आप उसको पढ़ाना शुरू कर दो, तो शायद आप उस पर बहुत अच्छे हो जाओगे।
हाँ। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हाँ, ये तो मैं खुद फील करता हूँ।
हाँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि जब तक आप उस, क्योंकि आप पढ़ाते हो तो आप उसको बार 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 अलग अलग तरीके से समझ, क्योंकि जब हम आप stock market समझा रहे हैं तो डेफिनेटली जो चेंज आया है आप उसको गो थ्रू कर रहे हैं तभी आप उसको एक्सप्लेन करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो वो कहीं ना कहीं बार बार मार्केट्स को विजिट करना, चीज़ों को समझाना, वो आपके लिए भी एक रास्ते खोल देता है, आपके दिमाग के जो ब्लॉक्स हैं उसको हटाता है, तो आपकी रिसर्च और बेहतर हो जाती है।
हम्म। हम्म।
तो मेरे ख्याल से ये बहुत डिफिकल्ट होगा मेरे लिए सेलेक्ट करना कि यार किसके साथ मैं जाना चाहूँगा।
हाँ, कभी घर वाले के साथ, बाहर वाले के साथ?
<laughs> घर वाली के साथ, बाहर वाली के साथ?
किसके साथ जाना चाहेंगे?
नहीं, नहीं, तो हाँ, ये तो मतलब बहुत, मैं ये घर पे सिचुएशन वोलेटिलिटी बढ़ाने वाली बात हो गई, ये तो बहुत स्टॉप लॉस ट्रिगर्ड हो जाएगी, इसको रहने देते हैं।
क्या कभी आपने खुद ने कोई ट्रेडिंग ब्लंडर किया है?
डेफिनेटली किया है।
हम्म।
मतलब अगर कोई ये बोलता है कि मैंने ट्रेडिंग ब्लंडर नहीं किया, मतलब वो झूठ बोल रहा है।
हम्म, हम्म।
आप नहीं बच सकते, ट्रेडिंग ब्लंडर होंगे, आप नुकसान खाएंगे, क्योंकि आप नुकसान खाएंगे ही नहीं तो आप सीखेंगे कैसे।
हम्म।
मतलब अगर मैं कहूँ कि विराट कोहली का एक दौर था जब वो कवर ड्राइव में कई बार पीछे एज लग करके आउट हो जाता था, तो क्या वो छोड़ देगा? नहीं छोड़ेगा।
नहीं, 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 और मेहनत करेंगे।
और आप कहीं ना कहीं हाँ और, और अटेम्प्ट लेगा, शायद धीरे धीरे वो सुधर जाए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ट्रेडिंग ब्लंडर होते हैं और डेफिनेटली होते हैं।
Stock market का सबसे बड़ा विलेन कौन है?
सबसे बड़ा विलन, आज के समय में सबसे बड़ा विलन मैं इसको कहूँगा कि सोशल मीडिया में जो अवेलेबिलिटी ऑफ कंटेंट हो रही है, ये मतलब ये दो धारी तलवार हो गई है, क्योंकि आप शायद इस तरफ आपके काम की है और इस तरफ में आप खुद ही को हिट कर रहे हैं।
हाँ। कंटेंट <laughs> दो धारी तलवार हो गई है।
तो मेरे ख्याल से सोशल मीडिया एक बड़ा है तो बहुत बड़ी वरदान भी है, लेकिन अभिशाप भी है, क्योंकि आप की किस्मत आपको किस बंदे से, हाँ।
खुद ही कोई। हाँ। हम्म। तो हर बड़ा वरदान अभिशाप ही होता है। रावण ने वरदान मांगा कि मुझे ना आदमी मार, मुझे ना भगवान मार सकता है, ना मुझे आ, कोई असुर मार सकता है, ना दिन ऐसा हो सकता है।
हाँ। सकता है तो, तो भगवान ही आ गए।
बहुत सारे चीज़ें उसमें मांगा। तो ब्रह्मा जी ने पूछा कि भाई आपने तो इंसान का नाम ही नहीं लिया, तो इंसान क्या मारेगा मुझे?
हाँ। हम्म। हाँ।
<laughs> मतलब कोई कॉमन मैन क्या मारेगा मुझे?
कॉमन मैन क्या मारेगा?
तो हर बड़ा वरदान अभिशाप होता है अपने आप में।
डेफिनेटली, डेफिनेटली। तो इसीलिए मेरे को ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया जो है वो आज के टाइम का सबसे बड़ा विलन है, क्योंकि वो आपको एक्साइट भी कर रहा है, वो आपको सही दिशा भी दे रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो वेटेज है, अगर आप उसको तौलने निकलेंगे तो जो <laughs> अभिशाप वाले जो हाँ।
हाँ। हम्म। मतलब जिस मीडियम से आप इस वीडियो को देख रहे हैं वही मीडियम ही सबसे बड़ा विलेन है।
नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं, विलन देखिए वही मैं बार बार बोल रहा हूँ ना कि ये आप वरदान अभिशाप दोनों लीजिए। आप जिस चैनल को देख रहे हो और जिस मीडियम से देख रहे हैं, ये वरदान वाला है, ये अभिशाप वाला नहीं है। लेकिन ये कुछ अभिशाप वाले भी हैं बच्चे।
चलिए, फाइनेंशियल न्यूज़ देखना या पढ़ना एक्साइटिंग है या बोरिंग है?
हम्म। नहीं नहीं, फाइनेंशियल न्यूज़ पढ़ना इज़ बेटर.
हम्म।
फाइनेंशियल न्यूज़ देखना मेरे को लगता है कि बहुत सही नहीं है, क्योंकि अभी का जो फाइनेंशियल न्यूज़ का जो अप्रोच हो गया है, ये मेरे को बहुत स्कैरी लगता है।
हाँ।
लेकिन हाँ, फाइनेंशियल न्यूज़ आप पढ़ते हो, when you take newspaper in hand, आप वहाँ पे सही में चीज़, क्योंकि वहाँ पे uh, वो जो फैंसी दुनिया नहीं है, एडवर्टीजमेंट वाली दुनिया थोड़ी कम हो जाती है, you are reading the core.
हाँ, हाँ, हाँ। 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 हम्म। हम्म।
लेकिन शायद फाइनेंशियल,
कभी कोई दोस्त या रिलेटिव आपके पीछे स्टॉक टिप्स के लिए पड़ गया एकदम एकदम जान खा के?
अरे नहीं नहीं, मैं इस पीछे पड़ गया क्या, ये तो मतलब आज की तो यही कहानी है मेरे, मतलब शायद मैं दोस्ती करने में और मेरे बहुत, मैं थोड़ा सा इंट्रोवर्ट सा भी हूँ, मतलब जिससे खुल गया उससे अच्छी बातें हो जाती है, लेकिन ऐसी बहुत ज़्यादा बातें नहीं होती।
हाँ। हाँ।
लेकिन मेरे लिए शायद एक पॉइंट ऑफ कम्युनिकेशन बन गया है आज के समय में स्टॉक मार्केट्स।
हम्म। हाँ।
और मैं, आप मानेंगे नहीं, ये बहुत अच्छी बात है। और आप कभी आए हैं मेरे गाँव, मेरे गाँव में जो हमारे परिवार में होंगे करीब करीब तीस बत्तीस घर, एट्टी परसेंट घर जो हैं उनके यहाँ पे डीमैट अकाउंट है।
हम्म। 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 हाँ।
They are into investing, they are making good profits by long term investing.
hmm. hmm. हम्म।
तो फाइनेंशियल लिटरेसी को मैंने अपने तरीके से बहुत बढ़ाया है।
बिल्कुल, एक शुरुआत की है आपने अपने घर से और धीरे-धीरे वो आगे बढ़ती रहेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। और जो भी चीज़ें आप बोलते हैं ना कि अपने ही घर से शुरू करनी चाहिए, तो मैंने कर भी दी।
हाँ, बिल्कुल सही है। एक परफेक्ट Trader की सबसे बड़ी क्वालिटी क्या होनी चाहिए?
परफेक्ट Trader की सबसे बड़ी क्वालिटी होनी चाहिए, देखिए हो नहीं सकता वो, वो तो सबसे बड़ी बात है, लेकिन मेरे ख्याल से डिसिप्लिन सबसे बड़ी बात है, उसके बिना कुछ नहीं हो सकता।
परफेक्ट Trader तो कोई है नहीं, पहली बात। हाँ। हम्म।
और वो किसी भी फील्ड में हो, मतलब आप कुछ भी करें, आप यूपीएससी एस्पिरेंट बने, आप यूट्यूबर बने, आप कंटेंट क्रिएटर बने, आप कुछ भी करें, आपको टाइम का जो वैल्यू है ना वो होना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और वो discipline is the only thing जो हर फील्ड में आपको फिट बैठेगी, और जो डिसिप्लिन है वो डेफिनेटली सक्सेसफुल होगा ही होगा।
हम्म। हम्म। फेवरेट किताब?
फेवरेट किताब मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ी नहीं है किताब, क्योंकि मैं, क्योंकि मैंने, मेरा दौर दस साल का हो गया, तो मैंने शायद जितना किताबों से नहीं सीखा उतना एक्सपीरियंसेस से सीखा है।
हम्म। अगर सुपर पावर मिलती तो कौन सी सुपर पावर चाहिए?
सुपर पावर में <laughs> मिलती तो शायद मैं पीछे टाइम पर जाना चाहूँगा, क्योंकि देखो एक तो दो ऑक्सीजन के एज इक्विवेलेंट हो चुका है पैसा।
हाँ।
आप दोबारा नहीं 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 देखिए जवान तो मैं अभी भी हूँ, और मैं जितने एज का हूँ उतना नहीं नहीं जितने एज का हूँ उतना लगता भी नहीं हूँ, ऐसा मेरे को ऐसा कॉम्प्लीमेंट मिला भी है।
दोबारा जवान होना है। नहीं, जवान तो आप हैं ही। बचपने में जाना है दोबारा। हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> लेकिन कहने का मतलब सिर्फ ये है कि शायद मैं टाइम मशीन मेरे पास हो, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मैं वो शायद जो 2008 का करेक्शन था, कोविड का करेक्शन था, इसको मैं और बेहतर तरीके से इनकैश कर पाऊँ।
हम्म। हाँ। हाँ। अच्छा, वहां जाके पैसा इन्वेस्ट कर देंगे।
हाँ, वहाँ जाके पैसा इन्वेस्ट करना है, और फिर शायद और फिर मैं नहीं नहीं देखिए
ये बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब था, मतलब मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे बस 2008 में पहुंचा दो और मैं, मैं पूरा पैसा इन्वेस्ट कर
अब देखिए नहीं वो बोलते हैं ना कि जिसका काम उसी को साझे, ऐसा जो जो करता है, तो मेरे को अपने इस फील्ड का ज्ञान है, तो मैं डेफिनेटली यही ज...
हाँ, हाँ। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हर 10 15 12 साल में ये साइकिल घूम के आता है, फिर हम 2029 तक का इंतजार करते हैं और आएगा घूम के और फिर मौका मिलेगा।
नहीं ये साइकिल घूम के आएगा डेफिनेटली आएगा, लेकिन बस प्रॉब्लम ये है ना कि तब तक मेरी एज फिर वो एग्रेसिव अप्रोच वाली रह जाएगी, थोड़ा बूढ़ा हो जाऊंगा मैं।
ठीक है, अगर न, आपको मौका मिले एलन मस्क या वॉरेन बफे के साथ लंच करने का, तो किसके साथ जाना चाहेंगे?
हाँ। हाँ। हाँ, वैसे तो ये टफ सवाल है, लेकिन मैं वॉरेन बफे के साथ नहीं जाना चाहूँगा क्योंकि बहुत कम लोगों को पता है।
हम्म।
मैं शायद इस, मुझे ऐसा लगता है कि उनके बारे में भी बात करनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
जिम साइमंस करके एक थे, इंसान थे, और वॉरेन बफे उनके सामने कुछ भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात कि जब जब मार्केट क्रैश आया है, उनका फंड करीब करीब अस्सी अस्सी परसेंट का भी रिटर्न्स जनरेट किया उस साल में।
हम्म। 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 अच्छा।
आप जिम साइमंस को पढ़िए अगर आप सही में, और उन्होंने, और ये बहुत इंटरेस्टिंग है उनकी कहानी, क्योंकि उन्होंने अपनी टीम में कभी एक Trader या stock market समझने वाले को नहीं रखा।
हम्म। अच्छा।
उन्होंने हमेशा अपनी टीम में मैथमेटिशियंस और क्वांटिटेटिव, यानी कि जो थोड़ा बहुत सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, यानी कि वो क्वांट के दुनिया में थे।
हाँ। हम्म।
क्वांट मतलब आप समझिए कि जहाँ पर पे आप मैथमेटिक्स को एक सॉफ्टवेयर के साथ कंबाइन करके एक बहुत अच्छी चीज़ बना रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप जिम साइमंस को पढ़िए, ब्रिलियंट, मतलब सिक हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आपका भी एक प्लेटफॉर्म जो है वो एक तरह से वही है, क्वांटिटेटिव अप्रोच ही है।
मतलब कहीं ना कहीं मैं भी उनके रास्ते पर चल रहा हूँ कैलकुलेशंस की दुनिया में। हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
और आप मानेंगे नहीं, उनका जो सी ए जी आर है उनकी जर्नी का, वो है 68% और वॉरेन बफे का जो सी ए जी आर है वो 18% के आसपास है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ, इतना डिफरेंस है।
अच्छा, इतना डिफरेंस है।
और वो तो
तो जिम साइमंस का नाम इतना ज्यादा पॉपुलर क्यों नहीं है?
क्योंकि उन्होंने बहुत जल्दी, आप एक तरह से कह सकते हैं, उन्होंने संन्यास ले लिया, वो फिलेंथ्रोपी में चले गए, और फिर उन्होंने, और उनके, उनका जो फंड था वो लिमिटेड लोगों के लिए खुलता था, तो वो अलग अप्रोच के साथ थे।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन डेफिनेटली पढ़ना चाहिए, वो एस हैं, वो ही is like, तो शायद अगर उनका ऑप्शन आपने दिया होता एलन मस्क के साथ तो मैं उनको चुनता, लेकिन अभी मैं एलन मस्क को चूज करना चाहूँगा।
हम्म। ओके, ठीक है। एलन मस्क की क्या खासियत?
एलन मस्क की खासियत ये है कि वो अपने आप में बहुत खास है।
<laughs>
अरे उसकी जो थिंकिंग कैपेबिलिटी है ना, मतलब देखिए आप Trader बने, इन्वेस्टर बने, आपके पास पाँच हज़ार स्टॉक्स हैं, आप ट्रेडिंग करने भी आ रहे हैं तो भी कम से कम हज़ार स्टॉक्स हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
तो जो सोचना है ना कि कहाँ उतरे, किधर पे पैसा लगाना है आज, तो आप इतना ज़्यादा क्योंकि बिजनेस है ये सारा।
हम्म, हम्म। अभी उनका कोई सा कॉइन बहुत पॉपुलर हो रहा है और उसी नाम से गवर्नमेंट में मिनिस्ट्री भी बन गए।
अरे हाँ, उन्होंने वो जो उन्होंने क्रिप्टो वो हमेशा से प्रमोट करते आए थे डोज कॉइन को।
हाँ, डोज कॉइन को, हाँ।
हाँ, और ट्रम्प ने उन्हें जो दिया है अभी काम, उस उस डिपार्टमेंट का नाम है डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट एफिशिएंसी, तो वो डोज बन रहा है, तो दोनों कंबाइन हो गया, फ्री की मार्केटिंग, और डोज ने रिटर्न भी दे दिया।
अच्छा, डोज मतलब वो दोनों कंबाइन हो गया, एक, एक मार्केटिंग फ्री की मार्केटिंग।
अभी तो कहाँ पहुँच गया डोज, ज़बरदस्त मोमेंटम है
हाँ। हम्म, हम्म, department of government efficiency, सही है।
department of government.
ये सारे मिनिस्ट्रीज को चेक करेगी कि कौन कितना एफिशिएंट है।
हाँ, ये ये बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि आप देखिए, एक तो एलन मस्क हमेशा से नया ट्राई करता है और ये माना जा रहा है कि वो अपने जो पहले ट्विटर था अभी एक्स है, तो वो हर मिनिस्टर का एक तरह से पोल करेगा कि ये क्या काम गलत कर रहा है, तो ये अलग लेवल खुलने वाला है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
वो शायद बाकी के देशों के लिए भी एक चैलेंज होने वाला है क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
एक ऐसी कंपनी एएमसी जिसमें मतलब कहीं ना कहीं आपके ब्रेन में कभी होता होगा काश मैं यहाँ जॉब कर रहा होता या काश मैं यहाँ इनसाइड इनसाइड जाके चीज़ों को देख पाता।
हम्म। आ, मेरे ख्याल से ए एम सीज मैं शायद प्रॉप डेस्क में जाना चाहूँगा। मतलब जो बहुत बड़े इंडिया के प्रॉप डेस्क होंगे शायद मुझे उनका ऑफिस विजिट करना होगा क्योंकि मेरा थोड़ा सा क्योंकि देखिए ए एम सी एसेट मैनेजमेंट में अगर आप बात जैसे मोतीलाल ओसवाल भी वेल्थ मैनेज करते हैं और उनके रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो थोड़ी अग्रेसिव कंपनीज हैं जैसे क्वांट भी काफ़ी पॉपुलर हुआ था बीच में एलिगेशंस भी आए थे लेकिन जो खास करके जो अग्रेसिव कंपनी है और जो एक अल्फा बहुत निकाल करके दे रही है अल्फा is what जो जनरल रिटर्न है आप उसको बीट कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं अल्फा ला रहे हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म
तो मुझे इन कंपनीज के ऑफिस में डेफिनेटली समय बिताने का इच्छा है।
हम्म
जो बहुत ओल्ड स्टाइल जो इन्वेस्टिंग करते हैं मुझे वो शायद बहुत इंटरेस्टिंग नहीं लगता।
हम्म
लेकिन आज के दौर में जैसे क्वांट है क्योंकि क्वांट अपने म्यूचुअल फंड्स में जो डेरिवेटिव पोर्शन है उसका इस्तेमाल करके हेज करता है और इसीलिए उसके रिटर्न्स आपको इतने ड्रॉप नहीं होते हुए दिखते और बीट करते हुए दिखाई देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म
तो ये जो चीज़ है ना ये शायद मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगती है।
हम्म अगर stock market एक जानवर होता तो कौन सा जानवर होता?
देखिए stock market एक जानवर होता है तो मेरे ख्याल से बहुत टफ क्वेश्चन है।
हाँ।
लेकिन स्टॉक बुल बेयर तो है ही है लेकिन मेरे को लगता है कि शायद आ, इसको आप एलिफेंट बोल सकते हैं because it's too big.
अभी तो दो ये बुल बेयर तो मान लीजिए कि क्रोकोडाइल।
नहीं क्रोकोडाइल तो नहीं बोलूँगा एलिफेंट इसलिए बोलूँगा कि पावरफुल है ठीक है और फ्रेंडली भी होता है ठीक है और मतलब जब पागल हो जाए तो इसीलिए मैंने शायद <laughs> एलिफेंट का नाम लिया थोड़ा रेयर एग्जाम्पल हो सकता है बट ठीक है।
हाँ। हम्म हम्म। जब पागल हो जाए तो। हम्म, पहली सैलरी से क्या खरीदे थे?
पहली सैलरी से मैंने मेरे मेरी सैलरी ख़त्म हो गई थी मेरे को आज भी याद है मेरी पहली सैलरी थी ग्यारह हज़ार रुपये।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मेरी सैलरी ख़त्म हो गई थी क्योंकि मैं जॉब कर रहा था और मैं सारे अपने घर वालों के जो मेरी बुआ हैं चाची हैं मम्मी हैं मैंने सबके लिए कपड़े लिए थे और मैं उधार लेके फिर घर गया था क्यों क्योंकि मेरे पास हाँ क्योंकि मेरे पूरे क्योंकि मेंबर्स इतने ज़्यादा थे अब मैं सोचा इसको भी नहीं छोड़ सकते इसको भी नहीं छोड़ सकते तो ऐसा करते करते पैसे ख़त्म हो गए और फिर मैं उधार लेके मैंने किराया करके घर गया था वापस तो ये मेरे को याद है अभी।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा पूरी सैलरी इस कपड़े लेके खरीदे। हाँ। हाँ हम्म। फिर वापस पूरे महीने खर्चे चलाने के घर से पैसा लेके
अब तो घर वाले ये बोले भी मेरे ख्याल से ये पापा या मम्मी की तरफ से एक सरकेज़म आया भी था कि क्या मतलब हुआ तुम्हारे इतने सारे गिफ्ट्स लाने का जब तुम वापस जाने के लिए फिर हमसे पैसे ले रहे हो तो ये बात भी हुई थी।
मार्केट का क्रैश देखना डरावना लगता है कि थ्रिलिंग लगता है?
हम्म। नहीं वो <laughs> डिपेंड करता है कि आप कितने इन्वेस्टेड हो। देखिए आप अगर हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टेड है तो फिर तो स्कैरी ही है क्योंकि आप तो फिर वो बोलते हैं ना कि अभी क्या लूँ तो अभी तो आप भगवान का नाम ही ले सकते हैं वाली बात है क्योंकि आपके पास लेने के लिए तो वही है पैसे तो है नहीं।
हाँ। हम्म हम्म।
तो अगर आप इन्वेस्टेड पूरे तरीके से और क्रैश आ जाए तो वो स्कैरी है। अगर आपके पास इसलिए बोलते भी हैं कि कभी कभी जब मार्केट ऐसा लगता है जैसे हम डिफेंस मेरे ख्याल से मैंने जैसे ही आप आप देखिए कितनी छोटी छोटी चीज़ है कि जैसे ही ये चुनाव हुआ था जो रिसेंट, उसमें हमने बार बार फ्री बाइस के मुद्दे देखे थे।
हम्म। हम्म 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 हम्म
ट्वेल्थ पास को ये मिलेगा, ग्रेजुएट को ये मिलेगा, फीमेल्स को ये मिलेगा। और जब फ्री बाइस गवर्नमेंट के मैनिफेस्टो में इतना घुस जाता है ना, तो गवर्नमेंट के जो केपेक्स होते हैं, यानी कि गवर्नमेंट के जो एक्सपेंडिचर्स हैं, खर्चा है, मैन्युफैक्चरिंग हो, कुछ भी हो, वो कहीं ना कहीं धीरे से थमने लगता है।
हम्म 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 थमने लगता है।
वही वो कारण बना था, जैसे ही मैंने आपको, मेरे ख्याल से जुलाई मैंने अपने ग्रुप में अपडेट भी डाल दिया था कि डिफेंस और कैपिटल गुड्स, यानी कि A B B, L N T, Siemens, defence में आप आ जाइए तो जितनी डिफेंस की कंपनीज हैं यहाँ से आप निकल जाइए, क्योंकि सरकार फ्री बाइस पे फोकस कर रही है।
हम्म हम्म hmm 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 हम्म हम्म अच्छा। हाँ हम्म
और क्योंकि एक बहुत बड़ी है ना कि जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं उसमें हेडलाइन है, तो आप बजट में ये नहीं देखेंगे कि डिफेंस को कितना एलोकेशन है।
हम्म
हर आम आदमी ये देखता है कि आम आदमी के लिए क्या है। तो गवर्नमेंट ने सोचा भाई वहाँ पैसा बढ़ा के कोई फायदा ही नहीं है, वो तो सिर्फ stock market वाले को जानना है कि एच एल को कितना ऑर्डर और मिलने वाला है।
हम्म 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 हम्म।
तो कुछ चीज़ें ऐसी टाइमिंग पे,
एक दिन के लिए फाइनेंस मिनिस्टर बन जाए क्या करेंगे?
देखिए मैं तो सबसे पहले, और शायद ये बहुत लोगों को सुन के अच्छा भी लगेगा, अगर मैं एक दिन का फाइनेंस मिनिस्टर बना तो मैं सबसे पहले तो एल टी सी जी को जीरो कर दूंगा।
हम्म। <laughs>
Long term capital gain tax should be vanished, इसको हटा देना चाहिए।
हम्म हम्म
इसका आप खुद सोचिए, मेरा मेहनत का पैसा है, मैंने एक लाख रुपए बड़ी मेहनत से कमाए,
हम्म ठीक है। कमाया। उस पे उस पे मैंने टैक्स भी दे दिया।
उस नहीं आ, उस पर मैंने टैक्स भी दिया, कमाने के लिए मैंने टैक्स दिया, ठीक बात है।
हाँ।
मैंने रिस्क लिया, मैंने इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट किया जिसमें कुछ भी भरोसा नहीं है कि क्या हो जाए।
नहीं नहीं उसके और पहले से आते हैं ना। मैंने एक लाख रुपए सैलरी से कमाए।
अच्छा, आप बहुत ज़्यादा सीरियस, मेरे ख्याल से आप मेरे से पहले वैनिश करवाने वाले हैं। हाँ बताइए।
मैंने एक लाख रुपए सैलरी से कमाए, ठीक है?
ठीक बात है।
और वो पैसा मैंने बचा लिया, मतलब खर्च नहीं हुआ, बचा लिया।
हाँ। हाँ।
एटीसी वेटीसी सबका टैक्स पे करने के बाद।
हाँ।
अब ये जो पैसा बचा इसका मैंने टैक्स भी पे कर दिया। मेरे पास कट कुटा के बचा मेरे हाथ में अस्सी हजार, पचासी हजार रुपए।
ठीक है, ठीक बात है।
वो पिचासी हजार रुपए मैंने दिल पे पत्थर रख के इक्विटी में डाल दिया, ठीक है?
हाँ।
और इक्विटी में गलती से वो पैसा बढ़ गया, अस्सी हजार का एक लाख साठ हजार हो गया।
हाँ। ठीक है।
अब उस पर मैं बीस परसेंट टैक्स दे रहा हूँ।
हाँ, और अभी अभी तो खैर ये बारह साढ़े बारह हो गया एल टी सी जी।
हाँ हाँ, साढ़े बारह परसेंट,
हाँ, साढ़े बारह परसेंट। हाँ, लेकिन वो अगर शॉर्ट टर्म में पैसा बना है एक साल के पहले तो बीस ही तो बीस परसेंट ही देना पड़ेगा, बात सही है।
हाँ, तो बीस परसेंट हो गया। हम्म,
तो वही है ना कि आप इतनी वोलाटिलिटी, इतना रिस्क आप ले रहे हैं, आपका सौभाग्य था, आपकी स्किल थी कि आपने वहाँ से पैसा बना लिया, उसमें भी आपसे सरकार अगर साढ़े बारह परसेंट ले रही है तो मुझे नहीं लगता कि दिस इज़ वेरी फेयर, ये बहुत गलत है।
हम्म। और अगर लॉस में देना शुरू कर दे तो
लॉस पे देना शुरू कर दे तो फिर क्या है, फिर
<laughs> फिर हर कोई तो लॉस ही करेगा ना।
हाँ, फिर तो फिर तो लॉस ही शुरू हो जाएंगे।
के लिए हाइपोथेटिकल।
और ये अभी बात चल भी रही है, जब से ये मार्केट क्रैश हुआ है तो ये मीम शुरू हो गए हैं कि आपने साढ़े बारह परसेंट एल टी सी जी कर दिए, लीजिए अब कहाँ से लेंगे एल टी सी जी, अब तो मार्केट ही खत्म हो गया।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। फाइनेंशियल मीम्स एंटरटेनिंग होते हैं या डिस्ट्रैक्टिंग होते हैं?
हाँ, नहीं, एंटरटेनिंग है। मेरे को लगता है कि क्रिटिसिज्म की जगह होनी चाहिए, है ना, क्योंकि वो आपको शायद और बेहतर करने में हेल्प करता है।
हम्म हम्म
और ये जो मीम का कल्चर है, चाहे किसी भी फील्ड में हो, ये किसी ना किसी तरीके का क्रिटिसिज्म होता है और बेहतर तरीके से होता है, जो आपको बुरा भी फील नहीं कराता और आपको आपकी बात भी समझा देता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरे ख्याल से ये बहुत बेहतर चीज़ है।
चार्ट्स को डिस्क्राइब करने के लिए कोई एक गाना डेडिकेट करना हो।
वो मेरे को अचानक से याद आ रहा है, तुम जो आए ज़िंदगी में बात बन गई।
<laughs> मेरे को याद आता है ढल गया दिन तक हो गई
अच्छा कहीं शाम जाना है जाने दो। नहीं, इसलिए बात बन हाँ सही बात है।
पहले पहले तो एक रेंज बाउंड घूम रहा है, उसके बाद जाना है ब्रेकआउट हो गया।
और मुझे ये शायद वो once upon a time in Mumbai का गाना है, तुम जो आए ज़िंदगी में बात बन गई।
बात
तो मेरे लिए तो सही में बात बनी रही है, क्योंकि मेरा बहुत इंटरेस्ट था, तो मेरे लिए इंटरेस्टिंग है शायद।
हाँ। ठीक है। फाइनेंस जब आप पढ़ते थे तो उसके सब्जेक्ट्स बोरिंग लगते थे या इंटरेस्टिंग?
हाँ। नहीं, डेफिनेटली इंटरेस्टिंग। ये मेरे को आप ये मानेंगे नहीं, सैटरडे संडे मेरा बहुत टफ गुजरता है।
हम्म।
जो मार्केट का कीड़ा है उसको पढ़ना मार्केट के बारे में या मार्केट चलते रहते चलते रहने का जो समय है, मतलब मेरी एक आदत है कि जो गिरता मार्केट रहता है, जैसे बहुत लोगों की आदत है अरे मार्केट ख़राब है स्क्रीन बंद करो चलो, नहीं, आप मार्केट ख़राब है आप ट्रेड मत करिए, लेकिन आप देखिए।
हम्म। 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 हम्म।
क्यों देखिए?
देखिए कि उसमें एनालिसिस करिए।
क्योंकि करेक्ट, क्योंकि अगली बार जब ये मार्केट गिरेगा सेम इसी तरीके से आपको आइडियाज़ रहेंगे कि कहाँ पैसा लगने वाला है।
हम्म। हम्म।
तो मेरे हिसाब से आपको मार्केट में तो रहना चाहिए।
हम्म। बजट का अनाउंसमेंट देखना बोरिंग है या एक्साइटिंग?
आ, कुछ हिस्से बोरिंग होते हैं, लेकिन ज़्यादातर हिस्से इंटरेस्टिंग होते हैं, क्योंकि आप फाइनेंशियल मार्केट से सारे विंग्स को टैप कर रहे हैं, सारे इंडस्ट्रीज़ को टैप कर रहे हैं, तो आपको ये ज़रूर समझना चाहिए कि किसके लिए क्या आया है।
हम्म। हम्म। फेवरेट चार्ट पैटर्न क्या है?
फेवरेट चार्ट पैटर्न मुझे वॉल्यूम प्राइस कॉन्ट्रैक्शन बहुत पसंद है।
हम्म।
आ, बड़े वॉल्यूम्स पहले घुस जाते हैं, ये हमेशा कहा गया है कि ये बड़े लोगों का चीज़ है, तो पहले बड़े लोग एंटर करते हैं और फिर छोटे लोगों को पूरे तरीके से बोर करते हुए, टाइम पास करते हुए, धीरे धीरे स्टॉक को तोड़ते हुए, और फिर जब सब निकल जाते हैं वो स्टॉक डेफिनेटली फिर कहीं और पहुंच जाता है।
हम्म।
तो वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्शन इस चीज़ को पकड़ने में बहुत हेल्प करता है।
अगर पूरे दिन सिर्फ एक ही स्टॉक की एनालिसिस करनी हो तो कौन से स्टॉक पे करेंगे?
हाँ। नहीं, मेरे को अगर एक ही दिन पूरे स्टॉक एक ही स्टॉक की एनालिसिस करनी हो तो मैं जैसा बताया कि मेरा टाटा ग्रुप बहुत पसंदीदा रहा है, तो मैं उसी में से किसी स्टॉक को चूज़ करूँगा।
हम्म। हम्म। उसमें से कैसे स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे। तो बहुत सारी बातें हुई आज तिवारी जी के साथ और उम्मीद करता हूं कि इन सारी बातों में आपके लिए भी बहुत सारा क्रक्स निकल के आया होगा, आपको सीखने के लिए बहुत सारी बातें समझ में आई होंगी और बहुत मजा आया आपके साथ आज ये podcast करके।
अरे सेम सेम ईयर। मैं मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि मेरा एक तो ये पहला podcast है, मुझे एक तो थोड़ा कैमरा से मुझे कॉन्शियस हूँ, मैं कैमरा कॉन्शियस हूँ, और क्योंकि मेरे जो वीडियोस मैं बनाता हूँ मैं तो सेल्फी फ्रंट कैमरा से बनाता हूँ, तो मेरे लिए बहुत नया एक्सपीरियंस था और मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि आपने प्लेटफॉर्म भी दिया, और आपसे वैसे भी हम लोग दोनों तिवारी ही हैं तो और दोनों एक ही दिशा में बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, तो ये भी बहुत अच्छी बात है।
हाँ। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और आप
हाँ, लेकिन मैंने क्वेश्चंस आपको दिखाए नहीं थे कि मैं क्या पूछने वाला हूँ।
हाँ नहीं, वो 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 बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग था, इसलिए शायद एक दो क्वेश्चंस के आंसर्स मैं दे भी नहीं पाया आपको, क्योंकि दिमाग उतना उस तरीके से क्लिक नहीं किया।
हाँ।
लेकिन बहुत थैंकफुल हूँ मैं investing daddy के इस यूट्यूब चैनल का कि मुझे एक मंच मिला अपनी बात कहने का, और आपके वीडियोस भी मैंने देखे हैं, आप हमेशा से Trader या इन्वेस्टर्स के बेहतरी के लिए बात करते हैं, और मैं यहाँ आकर के मेरा भी यही थॉट्स था और मुझे सेम चीज़ें कहने की शायद अलग मोड में मैंने कहा होगा, लेकिन आपने भी कुछ चीज़ों को अपने तरीके से बता ही दिया होगा पहले।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो it was very thankful, I am very thankful and it was great opportunity, I really enjoyed. डर तो नहीं लगा शुरू में, शायद थोड़ा मैं फंबल कर रहा था, लेकिन आपने कंफर्ट कर दिया।
<laughs>
तो मेरी कॉफ़ी अभी भी रखी है, तो आप समझ ही सकते हैं कि थोड़ा तो अभी भी हाँ, ये अच्छ, ये अच्छा अप्रोच रहा आपका कि आपने कोल्ड कॉफ़ी मंगाया था।
कोल्ड कॉफी है और ठंडी नहीं होनी है। <laughs>
तो मैं डेफिनेटली अब ख़त्म होने के बाद behind the camera I will definitely take this.
hmm. तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। कमेंट बॉक्स में अपने वैल्यूएबल कमेंट्स लिखना बिल्कुल मत भूलें अगर आप इसी तरह के वीडियोस देखते रहना चाहते हैं podcast में। तो आज के वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, investing daddy चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिएगा। हम फिर से मिलेंगे अगले podcast के एपिसोड में। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। ऐसे ही सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीवन का आनंद, क्या बात है।
लेते रहिए।